Hello Everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं आज आप लोगों के लिए CTET science की इंपॉर्टेंट मैराथन यहाँ पे कंटिन्यू करूँगी और आज के इस सेशन में मैं आप लोगों के लिए CTET Paper 2 Science की कंप्लीट फिजिक्स की मैराथन यहाँ पे लेके आई हूँ। और आप यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने पार्ट 2 लिखा हुआ है क्योंकि इससे पहले वाले सेशन में मैंने आप लोगों के साथ कंप्लीट केमिस्ट्री जो 6 टू 8 की एनसीईआरटी है उसको यहाँ पे डिस्कस किया था। और अगर आप एक न्यू एस्पिरेंट है या फिर यहाँ पर लास्ट मोमेंट के रिवीजन के लिए परेशान हैं तो उस सीरीज़ को भी जरूर देखिएगा। उसमें पार्ट 1 के अंदर मैंने आप लोगों के साथ कंप्लीट केमिस्ट्री कंप्लीट करने की कोशिश की है। तो चलिए आज के सेशन में मैं आप लोगों के साथ फिजिक्स के जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के साथ साथ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका खुद का एक ऐसा नेचर है कि आप जब तक उस सब्जेक्ट में न्यूमेरिकल ग्राफ्स वगैरह ना पढ़ो वो सब्जेक्ट कंप्लीट नहीं होता। तो हम उन सभी चीज़ों को यहाँ पे कंबाइन करते हुए चलेंगे। तो चलिए आज का इंपॉर्टेंट सेशन हम शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ लाइट चैप्टर से आज का ये सेशन यहाँ पे शुरू करूंगी। और लाइट जो है, प्रकाश जो है, इस क्लास का जो कंटेंट आपका पूछा जाता है ये आप लोगों का 6 टू 8 के एनसीईआरटी के साथ साथ कई बारी क्लास 10th का जो कॉन्सेप्ट है वहां से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो देखिए सबसे पहले अगर मैं लाइट के बारे में बात करूं, प्रकाश के बारे में बात करूं, तो लाइट क्या है? लाइट आपका फॉर्म ऑफ एनर्जी है, यानी कि ऊर्जा का ही एक स्रोत ये माना जाता है जिसकी मदद से हम अपने आसपास की चीज़ों को देख पाते हैं। और देखिए यहाँ पर हम लोगों ने एक ये जो लॉ है इसको डिस्कस करना है जो कि है रिफ्लेक्शन का लॉ, जिसे आप परावर्तन का नियम यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर होता क्या है कि कोई भी अगर लाइट रे जो है एक प्लेन मिरर पे यानी कि एक समतल दर्पण पे आती है तो एक लॉ को यहाँ पे ये फुलफिल करती है और अगर ये लॉ को फुलफिल करती है तब जाके इसमें रिफ्लेक्शन की प्रक्रिया जो है वो देखने को मिलती है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक रे ऑफ लाइट है जो कि प्लेन मिरर पे इस तरीके से कुछ एंगल पे आ रही है और जहां पर ये स्ट्राइक होती है इस पर एक इमेजिनरी लाइन बनती है जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम नॉर्मल बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो, यहाँ ये जो रे ऑफ लाइट आई इसको आप क्या बोलोगे, इसको आप इंसिडेंट रे बोलोगे। ये रे ऑफ लाइट आके कहाँ पे इंसिडेंट हो रही है, प्लेन मिरर पे इंसिडेंट हो रही है। और ये जो रे ऑफ लाइट है जब ये रिफ्लेक्ट होगी तो यहाँ पर इस रे को क्या बोलेंगे, इस रे को रिफ्लेक्टेड रे बोलेंगे जो कि एंगल are यहाँ पे बनाएगी। अब देखिए रिफ्लेक्शन जो है आप लोगों ने अपने डे टू डे लाइफ में कहाँ पे देखा है, कभी कभार हम जैसे वॉच वगैरह पहनते हैं तो वॉच वगैरह का रिफ्लेक्शन हमें कहीं और पे दिखाई देता है। अब सवाल ये है कि क्या हमेशा रिफ्लेक्शन दिखाई पड़ता है, तो आप कहेंगे नहीं, इसके आपके दो यहाँ पे नियम हैं।
सबसे पहला नियम यह है कि एंगल आई जो है वो एंगल आर के बराबर होना चाहिए, तब जाके रिफ्लेक्शन होगा। और दूसरा ये नियम है कि ये जो इंसिडेंट रे है, यानी कि ये जो यहाँ पे आई यहाँ पे बनाया गया है, ये एंगल आई नहीं, ये वाला ये जो आई है और ये जो आर है और ये जो नॉर्मल है, यानी कि ये जो इंसिडेंट रे है, रिफ्लेक्टेड रे है और नॉर्मल है, ये तीनों आपके सेम प्लेन में होनी चाहिए। कैसे होनी चाहिए? सेम प्लेन में। जब ये दोनों कंडीशन यहाँ पे फुलफिल होगी तब जाके आपको रिफ्लेक्शन की प्रक्रिया यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब देखिए, मैं आप लोगों के साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन और उसके कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे डिस्कस करते हुए जाऊंगी। अब आपके पेपर में एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया था कि कुछ एंगल पे अगर ये जो इंसिडेंट रे है वो आपके आके स्ट्राइक होती है तो वो कुछ एंगल बना के वो आपका रिफ्लेक्ट हो जाती है। बट अगर एक ऐसा कंडीशन हो जिसमें एक प्लेन मिरर के ऊपर, ध्यान से सुनिएगा, जिसमें एक प्लेन मिरर के ऊपर एक रे ऑफ लाइट अगर इस तरीके से परपेंडिकुलर आए तो इसमें क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर अगर ये रे ऑफ लाइट यहाँ बिल्कुल परपेंडिकुलर यानी कि 90 डिग्री पे आ रही है तो ये बिल्कुल डिफ्यूज मैनर में आ रही है। किस मैनर में आ रही है? यहाँ पर आप मेंशन करेंगे कि ये डिफ्यूज मैनर में आ रही है। तो इस केस में इसका इमेज कहाँ बनेगा? इस केस में इसमें आपका कोई इमेज नहीं बनेगा। ये आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको रिफ्लेक्शन का कॉन्सेप्ट तो बेसिक हमें पता ही है कि एंगल आई एंगल आर के बराबर होना चाहिए। ये इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और ये जो नॉर्मल है वो आपका सेम प्लेन में होना चाहिए। बट प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन पूछा गया कि अगर एक प्लेन मिरर पे कोई रे ऑफ लाइट है जो कि 90 डिग्री पे पड़ रही है तो उसके साथ क्या होगा? अगर वो डिफ्यूज मैनर में आएगी यानी कि वो बिल्कुल सीधे आएगी तो उसमें कोई भी इमेज आपको बनते हुए नहीं दिखाई पड़ेगी। तो ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। इसके अलावा जब आप लाइट की बात करो तो लाइट में जो इमेज है वो आपके मिरर यानी कि दर्पण की वजह से बनती है। तो हमें ये टॉपिक लाइट चैप्टर में पढ़ना होता है। तो देखिए ये जो आपका मिरर है यानी कि दर्पण है, ये बेसिकली दो तरीके के हैं, एक प्लेन मिरर और एक स्फेरिकल मिरर। आपके एग्जाम में प्लेन मिरर यानी कि समतल दर्पण और गोलाकार दर्पण दोनों की ही अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है, दोनों को आप अच्छे से तैयार करेंगे। तो देखिए प्लेन मिरर के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है वो पूछे जाते हैं, जिसके लिए हम इस रे डायग्राम को समझेंगे। यहाँ पर मैंने आप लोगों के सामने एक प्लेन मिरर बनाया है। प्लेन मिरर क्या होता है? जिसके एक साइड पॉलिश हो और एक साइड अनपॉलिश हो। तो देखिए अगर एक ऑब्जेक्ट जो है मैंने इस तरीके से खड़ा कर दिया तो इस ऑब्जेक्ट की टिप से आपको सबसे पहले एक रे ऑफ लाइट निकलते हुए दिखाई पड़ेगी। अब आपको इतना पता है कि इमेज फॉर्मेशन के लिए कम से कम दो रेज यहाँ पे रिक्वायर्ड होती है। तो दूसरी रे जो है यहाँ पर लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को फुलफिल करते हुए यहाँ पर क्या करेगी, इस जगह से इस जगह पे स्ट्राइक होगी, यहाँ पे बनेगा एंगल आई और ये इस तरीके से यहाँ पे निकल जाएगी, ये बनेगा एंगल आर.
अब मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। ये है आपकी पहली रे और ये है आपकी दूसरी रे, क्या ये दोनों रे आपकी इस डायरेक्शन में यानी कि लेफ्ट हैंड साइड पे आपको मीट करते हुए दिखाई पड़ेंगी? तो आप कहेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि ये वाली रे आगे को जा रही है, ये वाली रे आपकी नीचे की तरफ जा रही है। तो आप क्या करेंगे, इसे आप बैकवर्ड मीट करेंगे और इस जगह पर इनकी मीटिंग होगी। अब एक सवाल ये बनता है, मीटिंग कराना जरूरी क्यों है? जब तक रे ऑफ लाइट मीट नहीं करेंगे आपकी इमेज जो है यहाँ पर आपका प्रतिबिंब यहाँ पे नहीं बनेगा। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए। अब इससे आपको क्या-क्या क्वालिटी क्लियर हुई, इससे आपको प्लेन मिरर के बारे में क्या पता चला। सबसे पहले प्लेन मिरर के ऊपर आपको वर्चुअल इमेज यहाँ पे जो आभासी प्रतिबिंब है वो देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसकी जो इमेज होती है वो आपकी इरेक्ट होती है, यानी कि जैसा ऑब्जेक्ट है वैसा इमेज होगा, सेम साइज का होता है। इसके अलावा सेम डिस्टेंस पे आपका बनता है। साथ ही साथ यहाँ पर ये लेटरली इन्वर्टेड होता है, ये पॉइंट भी आप इंक्लूड करिएगा, ये लेटरली इन्वर्टेड होता है। लेटरली इन्वर्टेड का मतलब क्या है कि अगर आप अपनी इमेज को यहाँ पे मिरर में देखते हो तो आपका राइट हैंड लेफ्ट साइड दिखेगा, लेफ्ट हैंड राइट साइड दिखेगा। इसके अलावा यहाँ पर आपके प्रीवियस ईयर में सबसे पहले तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स से कई क्वेश्चन पूछे गए। दूसरा इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए कि आप यहाँ पे खड़े हैं प्लेन मिरर के सामने, समतल दर्पण के सामने, आप क्या कर रहे हो? आ, सबसे पहले तो आपका जो प्रतिबिंब है यहाँ पे कहाँ पे बनेगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था कि आप समतल दर्पण से प्लेन मिरर से थ्री मीटर दूर खड़े हो, तो आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, उसके बाद अब आप क्या कर रहे हो, थोड़ा सा प्लेन मिरर से दूर जा रहे हो, यानी कि एक मीटर दूर जा रहे हो, तो आपके इमेज पे क्या फर्क पड़ेगा। तो जैसे आपको पता है कि अगर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस तीन है तो यहाँ से यहाँ तक का भी डिस्टेंस तीन होगा, सिंपल सी बात है। और अगर आप एक मीटर दूर चले गए तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आपका कितना हो गया, चार, तो अब आपकी इमेज जो है वो चार मीटर दूर बनेगी। तो सिंपल ऐसे कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, अभी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी, वो क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि आप गारमेंट शॉप पे हैं और गारमेंट शॉप में आप चेंजिंग रूम में हैं और चेंजिंग रूम में चारों तरफ आपके शीशे लगे हुए हैं, तो चारों तरफ प्लेन मिरर लगा हुआ है। अब जो चारों तरफ प्लेन मिरर लगा हुआ है इसमें जो इमेज आपकी बनेगी वो किस तरीके से बनेगी, तो देखिए रिफ्लेक्शन यहाँ पे कंटिन्यूस होता रहता है, तो इमेज जो बनती है यहाँ पर इनफाइनाइट इमेज बनती है अगर आपके दो प्लेन मिरर पैरेलल लगा दिए जाए। तो ये आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। अब अगर मैं स्फेरिकल मिरर की बात करूं तो देखिए जो मैंने कंटेंट का सेशन लिया था उसमें मैंने डिटेल में आपके साथ रे डायग्राम डिस्कस किए थे, बट आपको आपके एग्जाम के लिए डिटेल में रे डायग्राम की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप चाहें तो वो सेशन कंप्लीट देख सकते हैं लाइट चैप्टर के। और यहाँ पर मैं आपके साथ वो कॉन्सेप्ट डिस्कस करूंगी जो आपके पेपर में पूछे जाते हैं। तो देखिए ये जो कॉन्केव मिरर होता है, ये आपको जो अवतल दर्पण होता है कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। ये होता है एफ, ये होता है सी, और इसके अंदर जो अवतल दर्पण होता है इसमें ऑब्जेक्ट को कुछ इस तरीके से रखा जाता है। पहली रे आपकी इस तरीके से जाके फोकस से निकलती है और दूसरी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से निकल के इस तरीके से आपकी इस जगह पर इमेज बनती है। तो इस तरीके के रे डायग्राम होते हैं। और अगर हम उत्तल दर्पण की बात करें तो ये देखने में कुछ इस तरीके से होते हैं, जिसमें कॉन्केव मिरर में यहाँ पॉलिश होता है, कॉन्वेक्स मिरर में आपको देखने को मिलेगा कि अंदर के साइड इस तरीके से पॉलिश होता है। तो यहाँ पर आप ऑब्जेक्ट को इस तरीके से प्लेस करते हैं, यहाँ पे फर्स्ट रे जाती है, ये बाउंस हो जाती है, और सेकेंड रे जो है यहाँ पे आपका एफ और सी जो है अंदर के साइड खिसक जाता है क्योंकि वो केव वाला पार्ट है। तो ये इस तरीके से जाकर आपकी इमेज जो है यहाँ कहीं बनती है। तो बेसिकली कहने का मतलब क्या है कि कॉन्केव मिरर के यहाँ पर आप इस चीज़ को मेंशन करिएगा, पांच केसेस सॉरी टोटल छः केसेस होते हैं और छः केसेस में से यहाँ पर जो पहले पांच केसेस होते हैं वो आपकी किस तरीके की इमेज बनाते हैं, रियल एंड इन्वर्टेड। ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है। और जो कॉन्केव मिरर है इसका जो लास्ट केस होता है जिसमें ऑब्जेक्ट को आप पोल और फोकस के बीच में रखते हैं, वो आपका जो लास्ट केस होता है उसके अंदर आपको वर्चुअल इमेज देखने को मिलती है। पेपर में क्वेश्चन कैसा आता है कि कॉन्केव मिरर किस तरीके की इमेज बनाते हैं, तो वो रियल भी बनाते हैं और वर्चुअल भी बनाते हैं। टोटल छः केसेस होते हैं, छः केसेस में से पांच केसेस रियल इन्वर्टेड और एक केस वर्चुअल इरेक्ट। इसके अलावा कॉन्वेक्स मिरर यानी कि उत्तल दर्पण की अगर हम बात करें तो इसके दो केसेस होते हैं और दोनों ही केसेस यहाँ पे आपको वर्चुअल इमेज जो है वो देते हैं, यानी कि आभासी प्रतिबिंब देते हैं। तो यहाँ पर आपको इतना क्लियर होगा कि कॉन्वेक्स मिरर हमेशा ही आपके यहाँ वर्चुअल और इरेक्ट इमेज जो है वो आपको बना के देंगे। इसके अलावा अगर हम लेंस की बात करें तो देखिए लेंस में इसका जस्ट उल्टा होता है। जहां पर कॉन्केव के मिरर में छह केसेस बन रहे थे, वहां कॉन्वेक्स में कॉन्वेक्स मिरर कुछ इस तरीके से होता है और कॉन्केव मिरर कुछ कॉन्केव लेंस सॉरी इस तरीके से होता है। और इसमें अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कॉन्वेक्स यानी कि जो उत्तल दर्पण होता है इसके छह केसेस बनते हैं, जिसमें से पांच यहाँ पे रियल और एक यहाँ पर क्या होता है, एक यहाँ पे वर्चुअल। और यहाँ पे कॉन्केव लेंस के क्या होते हैं, दो केसेस बनते हैं और दो केसेस में से दोनों ही केसेस यहाँ पे वर्चुअल होते हैं। तो आपके एग्जाम में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया, यहाँ पे रिफ्लेक्शन से भी क्वेश्चन पूछा गया, प्लेन मिरर से भी क्वेश्चन पूछा गया और स्फेरिकल मिरर से भी क्वेश्चन पूछा गया। अभी मैंने आप लोगों के साथ बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पे डिस्कस किया है। इसके अलावा लाइट से रिलेटेड कैलिडोस्कोप, पेरिस्कोप, इसके अलावा पिन होल कैमरा, इसको मैं आपके साथ डायग्रामेटिकली डिस्कस करती हूँ और इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम कवर करते हैं।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और आगे के कॉन्सेप्ट को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ लाइट चैप्टर के कुछ और बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगी। जैसे हमारे आसपास जो ऑब्जेक्ट होते हैं वे दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं आपके लुमिनस ऑब्जेक्ट और दूसरे होते हैं आपके नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट। ये जो लुमिनस ऑब्जेक्ट होते हैं ये क्या होते हैं, जिनके पास अपनी खुद की लाइट होती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सनलाइट के पास खुद की लाइट है पर प्लैनेट के पास खुद की लाइट नहीं है। तो इस तरीके से आपको लुमिनस ऑब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। और नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो जिसके पास खुद की लाइट नहीं होती, ये दूसरों की लाइट को यहाँ पे रिफ्लेक्ट करते हैं। जैसे हमारे अर्थ हो गया, मून हो गया, या आपके नॉन लुमिनस हो गए।
इसके अलावा लाइट चैप्टर से रिलेटेड अभी मैंने आप लोगों के साथ रिफ्लेक्शन का पूरा कॉन्सेप्ट, मिरर में किस तरीके से रिफ्लेक्शन होता है, इसके अलावा पिन होल कैमरा अभी हम डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों के साथ शैडो फॉर्मेशन का कॉन्सेप्ट डिस्कस करना चाहती हूँ कि शैडो फॉर्मेशन होती कैसे है। सबसे पहले तो यहाँ पर होता है आपका लाइट का सोर्स। ये रहा आपका सोर्स जहाँ से लाइट आ रही है। इस जगह पर अगर आप खड़े होंगे तो यहाँ पर आपको देखने को क्या मिलेगी कि इस जगह पर आपकी शैडो बनेगी। तो देखिए यहाँ आप अगर किसी ओपेक ऑब्जेक्ट के सामने और यहाँ पे सोर्स लाइट के बीच में अगर खड़े हैं तो आपकी शैडो फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। ये यूजुअली हम देखते हैं। और देखिए यहाँ पे जो शैडो की जो हाइट होगी वो डिपेंड करेगी कि आप लाइट के सोर्स से कितना पास हैं और कितना दूर हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको पता होना चाहिए। जो बेसिकली शैडो फॉर्मेशन होता है ये आपका डार्क एरिया प्रोड्यूस करता है किसी भी ऑब्जेक्ट का, यानी कि आप कैसे भी दिखते हो वो शैडो आपकी ब्लैक कलर की दिखेगी। और जो शैडो फॉर्मेशन होता है ओपेक या फिर ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट दिखाता है। ट्रांसल्यूशन से भी ज़्यादा ओपेक ऑब्जेक्ट जो है शैडो फॉर्मेशन दिखाता है। क्यों? क्योंकि इसमें से लाइट आपके पास नहीं होती, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट से लाइट आपकी पास हो जाती है, तो इसमें आपको शैडो फॉर्मेशन देखने को नहीं मिलेगा। अब चलिए आगे के कुछ कॉन्सेप्ट मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ और हम क्वेश्चंस भी यहाँ पे साथ में कवर करेंगे।
अब मैं आपके साथ कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करूंगी। अब देखिए पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने जिसके अंदर ये बोल रखा है, which of the following property of light can be used to explain the phenomena of shadow formation, यानी कि छाया बनने की जो परिघटना है उसको समझाने के लिए प्रकाश के निम्नलिखित गुणधर्मों में से कौन से हम उपयोग कर सकते हैं। तो देखिए शैडो फॉर्मेशन का सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट ये पता होना चाहिए कि अगर आप कभी भी किसी भी लाइट सोर्स के सामने खड़े होते हैं तो देखिए लाइट सोर्स के सामने आप खड़े हैं और आपके पीछे यहाँ पर क्या बनेगी, आपके पीछे यहाँ पे आपकी शैडो बनेगी। अब देखिए शैडो बनने के लिए कुछ बेसिक चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। सबसे पहले तो देखिए अगर ये एक लाइट है तो लाइट हमेशा यानी कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में गमन करेगी, तो ये जो लाइट सोर्स से आपके पास लाइट आ रही होगी ये आपकी सीधी रेखा में आएगी तभी आपके पास पहुंचेगी। तो ये वाली प्रॉपर्टी तो यहाँ पे होगी। अब इसके अलावा अगली प्रॉपर्टी यहाँ पे बोल रखी है कि light travel at a high speed, यानी कि प्रकाश उच्च चाल में गमन करता है, इससे आपके शैडो फॉर्मेशन में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये वाली प्रॉपर्टी यहाँ पे सही नहीं होगी। इसके अलावा अगले पॉइंट में बोल रखा है कि प्रकाश सात रेखाओं से बना होता है, यानी कि सात रंगों से बना होता है। लाइट जो है ये सेवन कलर से कंपोज होता है, ये आपको पता है। बट क्योंकि शैडो जो होती है ये कैसे बनती है, ये ब्लैक बनती है, काली बनती है, तो इसका कलर से तो कोई लेना देना नहीं होगा, तो ये वाला पॉइंट भी यहाँ पे करेक्ट नहीं होगा।
इसके अलावा अगले पॉइंट में बोल रखा है light does not pass through a opaque object. अब देखिए प्रकाश जो है ये आपके यहाँ पे अपारदर्शी वस्तुओं से आपकी नहीं गुजरती। तो देखिए मैंने अभी आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट जो है ये क्लियर करना है, जिसमें यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि शैडो जो है कहाँ पे बनती है। जैसे कि मैंने कहा कि यहाँ पर आपका एक लाइट सोर्स होता है जिसके बीच में आप खड़े रहेंगे और आपके पीछे आपकी शैडो बनेगी, और शैडो जहाँ पर बनती है वो ऑब्जेक्ट कैसे होनी चाहिए, वो ऑब्जेक्ट आपकी ओपेक ऑब्जेक्ट होनी चाहिए। ओपेक ऑब्जेक्ट में क्या बनते हैं, शैडो बनते हैं। ये पॉइंट आप ऐड कर लीजिएगा। और शैडो इसी वजह से बनते हैं क्योंकि ओपेक ऑब्जेक्ट से लाइट पास नहीं होती। तो यहाँ पर आपको ए और डी कॉम्बिनेशन सही मिलेगा, जो कि आपको सेकेंड ऑप्शन में। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं तो आप क्वेश्चंस इजीली यहाँ पे कर पाएंगे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने है, जिसमें बोल रखा है what will be the direction of reflected ray when light is incident normal to the surface. यानी कि प्रकाश की जो किरण है अगर वो लंबवत तरीके से पड़ती है सतह पे, तो यहाँ पे हम लोगों को उसका पराबलन यानी कि वो जो इंसिडेंस है उसका ये बताना है कि वो किस जगह पर रिफ्लेक्ट होगी। तो देखिए एक प्लेन मिरर है, अगर रे ऑफ लाइट बिल्कुल सीधी पड़ती है तो जैसे आएगी वैसे वापस जाएगी और इस केस में इमेज फॉर्म नहीं होता। ये मैंने अभी आपके साथ कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था। यहाँ पर ये कुछ एंगल बना के नहीं निकलेगी, यहाँ पे ये परपेंडिकुलर यानी कि जैसे ये लंबवत तरीके से आई है लंबवत तरीके से निकल जाएगी। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सेकेंड ऑप्शन। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने, जिसमें हम लोगों को जो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है जो हम लोगों को दे रखा है, जिसके अंदर ये बोल रखा है if angle between the normal and incident ray is 30 degree, यानी कि अगर मैं एक रिफ्लेक्शन का यहाँ पे डायग्राम बनाऊं तो इस तरीके से ये नॉर्मल और इंसिडेंट के बीच में जो एंगल है वो 30 डिग्री है। तो अगर ये 30 डिग्री होगा तो ये भी 30 डिग्री होगा, ये तो बेसिक चीज़ है। अब आगे यहाँ पे बोल रखा है the angle between incident ray, ये रहा आपका इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे। तो बेसिकली यहाँ पर आपको पूछ रखा है ये पूरा एंगल कितना बनेगा, तो अगर ये 30 है और ये 30 है तो दोनों को मिला देंगे तो कितना बनेगा, 60 डिग्री। 60 डिग्री जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, जो कि हमें पहले ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये जो है अभी रिसेंटली हम लोगों को 2021 में पूछा गया था, जिसके अंदर हम लोगों को यहाँ पे क्या बोल रखा है, यहाँ पे आपके पास दो मिरर हैं ए और बी, और दोनों के दोनों राइट एंगल पे हैं। तो एक मिरर मैंने इस तरीके से यहाँ पे बनाया, दूसरा मिरर मैंने इस तरीके से यहाँ पे बनाया। राइट एंगल में बोला है इसलिए राइट एंगल में मैंने इस चीज़ को बना दिया।
अब आगे यहाँ पे बोल रखा है कि अगर एक रे ऑफ लाइट है जो कि मिरर ए पे आपका 30 डिग्री बना के निकल रही है, तो 30 डिग्री बना के निकलेगी, तो देखिए यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं, 30 डिग्री में इंसिडेंट हो रही है तो नॉर्मल से इसका 30 डिग्री बन रहा होगा, सिंपल सी बात है। और आपको इतना पता है, ये जो मैं डॉटेड लाइन बनाती हूँ ये नॉर्मल आपका प्लेन मिरर से 90 डिग्री का एंगल बनाता है। सिंपल सी बात है, अगर ये 30 है तो ये वाला एंगल भी 30 होगा, और अगर ये वाला एंगल जिसमें मैं टिक कर रही हूँ अगर ये 30 डिग्री है तो ये वाला एंगल जिसको मैं अभी मार्क कर रही हूँ ये कितना होगा, 60 होगा। क्यों? क्योंकि नॉर्मल जो है पूरा 90 डिग्री का एंगल बनाता है। नॉर्मल अगर 90 डिग्री का एंगल बना रहा है जिसमें से एक एंगल आपका 30 है तो दूसरा कितना होगा, 60 होगा। अगर ये एंगल 60 है और ये आपके दो प्लेन मिरर के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है तो हम सिंपल सा बोल सकते हैं कि ये वाला एंगल कितना होगा, यहाँ पे ये वाला एंगल आपका 30 डिग्री होगा, क्योंकि आपको पता है ट्रायंगल की प्रॉपर्टी, ट्रायंगल के तीनों साइड का सम 180 होता है। तो हमने यहाँ पे 30 डिग्री बना दिया। अब आपको ये बताना है कि ये कितने डिग्री में आपका इंसिडेंट हो, कितने डिग्री में ये निकलेगा। तो बेसिकली अगर ये 30 डिग्री है तो ये नॉर्मल जैसे मैंने कहा 90 डिग्री बनाता है, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये वाला एंगल हो जाएगा 60 और ये वाला एंगल भी हो जाएगा 60। तो आपने पूरे डायग्राम को यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पे क्लियर हुआ कि ये मिरर ए से ये 30 डिग्री बना के निकला था और मिरर बी से ये 60 डिग्री बना के निकला है। देखने में हमें क्लियर हो रहा है जो मैंने टिक मार रखे हैं। तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, यहाँ पे आपका पहला ऑप्शन यहाँ करेक्ट होगा। तो इस तरीके से आपके प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए। इसके अलावा यहाँ पे हम लोगों को पेरिस्कोप से, कैलिडोस्कोप से रिलेटेड हम लोगों को कॉन्सेप्ट यहाँ पे पता होना चाहिए। बेसिकली ये तीन प्लेन मिरर को यूज़ करके बनाया जाता है। तीन प्लेन मिरर को हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे ट्रायंगुलर फॉर्म में यहाँ पे लगाते हैं और इसमें आपको मल्टीपल इमेजेस यहाँ पे देखने को मिलती है। दो चीज़ें आपके पेपर में पूछी जाती है कि इसमें हम किस चीज़ का प्रयोग करते हैं। इसमें हम तीन ट्रायंगुलर प्लेन मिरर का प्रयोग करते हैं और इसमें मल्टीपल आपको कलर्ड इमेज यहाँ पे देखने को मिलती है इस होल से जब आप देखते हो। इसका कंस्ट्रक्शन आपको डिटेल में नहीं देखना, इसका आपको ये देखना है इसका यूज़ क्या है और साथ ही साथ इसमें किस तरीके के मिरर को फिट किया जाता है। इस तरीके से हम अब यहाँ पे पेरिस्कोप के बारे में देखेंगे। तो देखिए पेरिस्कोप में अगर आप सबमरीन के अंदर हैं या फिर आप डेप्थ में हैं तो कैसे हाइट वाले ऑब्जेक्ट को देखने में आपको मदद मिलती है। पेरिस्कोप में इस तरीके से दो प्लेन मिरर को 45 डिग्री के एंगल में यहाँ पे लगाया जाता है। तो बेसिकली होता क्या है कि यहाँ पर रे ऑफ लाइट जो है ऑब्जेक्ट की यहाँ पे पहले प्लेन मिरर पे पड़ती है और पहले प्लेन मिरर पे पड़ने के बाद ये रिफ्लेक्ट होके दूसरे प्लेन मिरर पे आती है और दूसरे प्लेन मिरर से रिफ्लेक्ट होके ये आपको ये जो ऑब्जर्वर होता है इसको यहाँ पे दिखाई पड़ती है।
तो बेसिकली किसी हाइट पे अगर आपको किसी ऑब्जेक्ट को देखना है तो आप पेरिस्कोप को यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, जिसमें दो प्लेन मिरर आपके यूज़ होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, और 45 डिग्री के एंगल में इसे लगाया जाता है। इसके अलावा हम लोग आगे देखें तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को पिन होल कैमरा के बारे में बता रखा है। अब पिन होल कैमरा के बारे में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये एक इस तरीके का बॉक्स होता है जिसमें एक छोटा सा होल होता है, इसीलिए इसका नाम पिन होल कैमरा यहाँ पे रखा गया है। जिसमें आप देखेंगे कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं तो यहाँ पर जो इमेज बनेगी वो आपकी किस तरीके की बनेगी, ये आपकी रियल और इन्वर्टेड इमेज बनती है, उल्टी इमेज बनती है। और इसके साथ साथ यहाँ पे हम लोगों को और क्या प्रॉपर्टीज़ की पता होनी चाहिए, ये आपकी कलर्ड इमेज बनती है, मतलब जिस तरीके का ऑब्जेक्ट होगा उस तरीके का इमेज बनेगा। इमेज का साइज़ थोड़ा सा इसमें छोटा देखने को मिलता है। तो बेसिकली ये सारी प्रॉपर्टी आपके पेपर में प्रीवियसली पूछे गए हैं, तो आपको ये सभी चीज़ें पता होनी चाहिए। अभी मैंने आपके साथ प्लेन मिरर का कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे डिस्कस किया था, तो प्लेन मिरर से रिलेटेड हम लोगों को यहाँ पे एक क्वेश्चन दे रखा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे समतल दर्पण यानी कि जो आपके प्लेन मिरर होते हैं इनके प्रतिबिंब को लेके, इनके इमेज फॉर्मेशन को लेके सही दे रखे हैं। पहला ऑप्शन है कि the image is larger in size than object, यानी कि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार से बड़ा होगा, बिल्कुल गलत, क्योंकि देखिए सेम साइज का बनता है तो ये ऑप्शन नहीं होगा। इसके अलावा सेम डिस्टेंस का बनता है, समान दूरी पर बनता है, ये सही है। साथ ही साथ लेटरली इन्वर्टेड होता है, लेटरली इन्वर्टेड मतलब लेफ्ट साइड आपको राइट साइड दिखता है, राइट साइड लेफ्ट, ये भी सही है। और इमेज आपका क्या होता है, आभासी होता है, वर्चुअल होता है, तो ये भी सही है। इस हिसाब से यहाँ पे बी सी डी का कॉम्बिनेशन यहाँ सही होगा। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करें, ये क्वेश्चन मैंने अभी आपके साथ कॉन्सेप्ट में भी डिस्कस किया था कि अगर आप किसी वस्त्रालय में हैं, किसी गारमेंट शॉप में हैं और अगर आप वहाँ पे चेंजिंग रूम में बैठे हैं और जहाँ पे दो प्लेन मिरर इस तरीके से लगे हुए हैं, तो अगर आप इसके बीच में खड़े होते हैं तो यहाँ पर आपकी जो इमेज है वो कई बारी रिफ्लेक्ट होती है और आपकी इमेज जो है कितनी बनेगी, यहाँ पे असीम यानी कि इनफाइनाइट इमेज आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोगों को बोल रखा है कि इनमें से कौन सा जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, कौन सा गुण जो है यहाँ पे पिन होल कैमरा के लिए यहाँ पे सही होगा। तो देखिए सबसे पहले तो हम लोगों को यहाँ ऑप्शन में बोल रखा है कि इसमें वर्चुअल इमेज बनती है, वर्चुअल आभासी नहीं बनती, इसमें रियल इमेज बनती है। साथ ही साथ डिमिनिश बनती है, कलर बनती है, तो ये चीज़ें सही है। सीधी नहीं बनती, उल्टी बनती है, तो ये भी गलत हो जाएगा। इस हिसाब से यहाँ पे सीधा लिखने की वजह से सेकेंड ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। इसमें ब्लैक एंड वाइट इमेज नहीं बनती, इसमें जैसा ऑब्जेक्ट होगा वैसा बनेगा। तो रियल बनती है, इन्वर्टेड बनती है, कलर बनती है और थोड़ी सी छोटी बनती है। तो ये जो फोर्थ ऑप्शन है ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रखा है Ritu is standing in front of a plane mirror.
ऋतु जो है प्लेन मिरर के सामने खड़ी है और उसकी इमेज जो है 10 मीटर दूर यहाँ पे बन रही है। तो बेसिकली यहाँ पर कहने का मतलब है ये उसका प्लेन मिरर है, ये रही ऋतु, ये रहा उसका इमेज, 10 मीटर दूर खड़ी है, 10 मीटर दूर उसका इमेज बन रहा है, तो ये 5 होगा और ये भी 5 होगा। अब कहने का मतलब क्या है कि वो क्या कह रही है कि यहाँ पर वो 2 मीटर यहाँ दूर चले गई, अगर 2 मीटर दूर चले गई तो अब आपको यहाँ पे बताना है कि उसका, उसका डिस्टेंस बताना है ऋतु का और उसके इमेज का। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन है। मैं उम्मीद करूंगी कि ये सेशन यहाँ तक आपको पसंद आ रहा होगा। अब चलिए हम आगे के सेशन को कंटिन्यू करें।
अब हम इस सेशन को यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं और अब मैं आपके साथ मोशन चैप्टर यहाँ पे डिस्कस करने वाली हूँ। और इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। अगर आप इस चैप्टर को प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप अपने माइंड में इस चीज़ को सेट कर लीजिए कि इस चैप्टर में आपको ग्राफ्स देखने को मिलेंगे, साथ ही साथ न्यूमेरिकल्स देखने को मिलेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स का नॉलेज आपको होना चाहिए। तो देखिए, मेनली अगर आप थियोरी ना पढ़ के आप ग्राफ और न्यूमेरिकल के कॉन्सेप्ट को भी समझ जाएं तो इस चैप्टर में आप बहुत अच्छा खासा स्कोर कर पाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले आज के इस सेशन को, जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ कहा कि इन सभी सेशंस को मैंने काफ़ी डिटेल में आपका कराया है और ये जो मैराथन सेशन है बेसिकली रिवीजन सेशन है और उस एग्जाम ओरिएंटेड जिस एग्जाम में आप यहाँ पे बैठने वाले हैं, तो बेसिकली जो आपके पेपर में आएगा उस तरीके से आप तैयार करें। तो देखिए, सबसे पहले हम इन टर्म्स को यहाँ पे समझते हैं, फिर एक एक करके हम बाकी चीज़ों को देखेंगे। तो देखिए, मोशन बेसिकली क्या होता है, अगर कोई ऑब्जेक्ट जो है वो टाइम के साथ टाइम के साथ अपनी पोजीशन को क्या करे, टाइम और पोजीशन साथ में आपका क्या हो, चेंज हो रहा हो, तो हम क्या कहेंगे कि वो ऑब्जेक्ट अभी मोशन में है। और अगर टाइम चेंज होता रहे, क्योंकि देखिए टाइम तो किसी के लिए रुकेगा नहीं, अगर टाइम चेंज होता रहे बट हमारी जो पोजीशन है वो आपकी फिक्स रहे, तो उस केस में हम क्या कहेंगे कि ऑब्जेक्ट उस समय अभी रेस्ट पे है। तो इस तरीके से मोशन और रेस्ट का आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। और अगर मोशन जो है एक स्ट्रेट लाइन में होता है तो इसके लिए हम रेक्टिलीनियर मोशन शब्द का प्रयोग करते हैं। रेक्टिलीनियर मतलब जो आपकी सीधी रेखा में गमन करता है। अब देखिए, जब आप मोशन चैप्टर पढ़ते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टर्म आपको पता होना चाहिए। इसके लिए मैं आप लोगों के लिए एक छोटा सा यहाँ पे एक फ्लो चार्ट बना रही हूँ। ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, ये पॉइंट है सी। तो बेसिकली आपको क्या करना है, ए पॉइंट से आपको सी पॉइंट में जाना है। तो इसके दो रास्ते हैं, एक आप मेन रास्ते से होके ए से पहले बी में जाएंगे और बी से आप सी की तरफ आएंगे, तो आप सी तक पहुंच जाएंगे। एक होता है किसी भी रास्ते का कोई ना कोई शॉर्टकट जो कि ए से सी तक आपको डायरेक्ट पहुंचाएगा। तो देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है और इन दोनों में टर्म का क्या फर्क है। तो देखिए, जो सबसे शॉर्टेस्ट पाथ होता है किसी भी रास्ते का, उसको हम विस्थापन यानी कि डिस्प्लेसमेंट के नाम से जानते हैं।
इसके अलावा जो आपका एक्चुअल पाथ होता है, जो आपका रियल पाथ होता है, जिसको आप एक्चुअल पाथ बोलते हैं, वे आपकी होती है दूरी यानी कि डिस्टेंस। अब कुछ केसेस में डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट जो होते हैं वे आपस में बराबर होते हैं, तो वो कहाँ होते हैं? तो देखिए यहाँ पर अगर आप एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रहे हैं तो इस केस में डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट आपका बराबर देखने को मिलेगा। और कई केस में जो डिस्प्लेसमेंट यानी कि जो शॉर्टेस्ट पाथ, अब देखिए जब भी, भी विस्थापन की बात की जाए, विस्थापन होता है किसी भी जगह का शॉर्टेस्ट पाथ। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये कब जीरो होगा। आप जिस पॉइंट से शुरू कर रहे हैं उसी पॉइंट में अगर वापस आ जाए तो उस केस में डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो जीरो हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम स्पीड यानी कि चाल की बात करें तो देखिए इससे रिलेटेड आपको फॉर्मूला भी पता होना चाहिए। स्पीड का जो सबसे स्टैंडर्ड और सबसे बेसिक फॉर्मूला है speed equal to distance upon time. तो अगर आप किसी भी जगह के डिस्टेंस को टाइम के साथ डिवाइड कर दें तो क्या आ जाएगा, स्पीड आ जाएगा। बेसिकली अगर मुझे दो बच्चों को कंपेयर करना है कि दोनों में से किसकी स्पीड ज़्यादा है, तो मैं कहूँगी कि जो कम समय में ज़्यादा दूरी को तय करे, तो स्पीड का फॉर्मूला हो जाता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। और इसमें इसकी यूनिट की अगर हम बात करें स्पीड की, तो देखिए यहाँ पर डिस्टेंस की यूनिट होती है मीटर और टाइम की यूनिट होती है सेकेंड्स, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका मीटर पर सेकेंड। और अगर जो चाल है, जो स्पीड है एक फिक्स डायरेक्शन में हो, यानी कि अगर हम उसे क्या दे दें, दिशा दे दें, तो वो क्या बन जाता है, वे आपका वेलोसिटी बन जाता है, यानी कि वेग बन जाता है। तो यहाँ पर आपको वेलोसिटी के बारे में क्या पता होना चाहिए कि वेलोसिटी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। क्यों? क्योंकि इसके पास दिशा है, और जो स्पीड है वो क्या है, आपका स्केलर क्वांटिटी है। तो ये बेसिक टर्म्स आपको यहाँ पे पता होने चाहिए थे। इसके अलावा आपसे दो टाइप के ग्राफ जो है कॉमनली पूछे जाते हैं। इवन अभी जो पेपर हुआ था ctet का 20 अगस्त में, उसमें भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो हर ग्राफ को क्या-क्या बोलते हैं अभी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। सबसे पहले हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ यानी कि दूरी समय ग्राफ जो है उसको यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। अब ये जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ है, अगर इसमें कुछ ऐसी स्ट्रेट लाइन हो तो ये ग्राफ किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, ये आपका यहाँ पे रेस्ट यानी कि ऑब्जेक्ट अभी स्टेशनरी है, ऑब्जेक्ट अभी नहीं हिल रहा, तब यहाँ पर इस तरीके का ग्राफ आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको इस तरीके का एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ देखने को मिले तो ये आपका यूनिफॉर्म स्पीड का यहाँ पे ग्राफ होता है। इसके अलावा इस तरीके का आपको एक कर्व देखने को मिले तो ये यहाँ पे होगा uniform, sorry non uniform speed का। और साथ ही साथ इसी तरीके का एक और ग्राफ होता है जो कि होता है आपका यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का। इस साल जो पेपर में क्वेश्चन आया था उसमें यहाँ पे एक टर्म पूछा गया था कि कौन-कौन से टाइप के ग्राफ होते हैं जिसमें हमारी स्ट्रेट लाइन बनती है। तो सबसे पहले तो जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ है रेस्ट का, इसमें, इसके अलावा आप देखेंगे जो यूनिफॉर्म मोशन है इसमें भी स्ट्रेट लाइन बन रहा है, और यहाँ पे आप देखेंगे कि velocity sorry distance time graph के तो दो केस आपके स्ट्रेट बनेंगे, कौन-कौन से, जिसमें ऑब्जेक्ट रेस्ट पे होगा और जिसमें यूनिफॉर्म आपकी स्पीड होगी। और वेलोसिटी टाइम ग्राफ का अगर हम यूनिफॉर्म स्पीड की बात करें, यानी कि ऑब्जेक्ट अगर यूनिफॉर्म स्पीड में आपका ट्रैवल कर रहा है वो भी वेलोसिटी टाइम ग्राफ में, तो वो स्ट्रेट लाइन का बनेगा। ये तीन ऑप्शन दे रखे थे आपके पेपर में। चौथा ऑप्शन ये दे रखा था कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ का यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। अब देखिए यूनिफॉर्म शब्द सुन के हम सोचते हैं कि स्ट्रेट लाइन बनता है, पर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन जब दूरी समय ग्राफ होता है तब ये आपका स्ट्रेट ना बन के कर्व बनता है। तो ये वाले ऑप्शन को छोड़ के ये तीनों उस क्वेश्चन के फाइनल आंसर थे। इसके अलावा इस तरीके का आपका एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ आपको वेलोसिटी टाइम ग्राफ में देखने को मिले तो आपका ये होगा यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का। इसके अलावा इस तरीके का कर्व देखने को मिले तो ये होगा आपका नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का। और अगर ये ग्राफ नीचे की तरफ देखने को मिले तो आप कहेंगे ये आपका नॉन यूनिफॉर्म रिटार्डेशन का ग्राफ है। रिटार्डेशन मतलब जब आप रिवर्स लेते हैं, ब्रेक लेते हैं, जब आप स्पीड को कम कर रहे हैं। तो इस तरीके से ये आपको आठ ग्राफ इनके नाम के सहित आपको ये याद रखने हैं। आपके एग्जाम में इससे बाहर यहाँ पे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। इसके अलावा देखिए कुछ न्यूमेरिकल्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। सबसे पहले जहाँ सॉरी न्यूमेरिकल्स से रिलेटेड कुछ फॉर्मूले पता होने चाहिए। न्यूमेरिकल्स तो अभी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो देखिए फॉर्मूले में सबसे पहले आ जाएगा डिस्टेंस टाइम ग्राफ, जो सबसे स्टैंडर्ड फॉर्मूला है। इसके अलावा इसकी यूनिट क्या है, मीटर पर सेकेंड है। और कई बारी क्वेश्चन में किलोमीटर पर हार में देके मीटर पर सेकेंड में आपको कन्वर्ट करने को बोला जाता है। तो आपको करना क्या है, अगर किलोमीटर पर हार से मीटर पर सेकेंड में जाना है तो वो जो नंबर होगा, जो भी क्वांटिटी होगी, उसे फाइव बाई एटीन से आप यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे। इसके अलावा सबसे स्टैंडर्ड जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपसे एवरेज स्पीड का पूछा जाता है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में एवरेज स्पीड निकालना है तो आप टोटल दूरी को, यानी कि कुल समय को, सॉरी कुल दूरी को कुल समय से यहाँ पे भाग कर देंगे। साथ ही साथ इसका एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला यहाँ पे पूछा गया था, जैसे कि अगर एक व्यक्ति है जो इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जा रहा है और जाते हुए उसकी स्पीड थी x और आते हुए उसकी स्पीड है y और दूरी हमें नहीं दे रखी, तो इस केस में जो एवरेज स्पीड है वो कैसे निकलेगा, two into x into y upon x plus y. तो ये कुछ फॉर्मूले हैं जो कि हम लोगों को इस चैप्टर से रिलेटेड यहाँ पे पता होने चाहिए और ये कॉन्सेप्ट आपको पता होने चाहिए। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको ग्राफ से और न्यूमेरिकल से देखने को मिलेंगे, जो कि अभी मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ और मैं उम्मीद करूँगी कि ये सेशन आपको अभी पसंद आ रहा होगा।
अभी मैंने आप लोगों के साथ मोशन चैप्टर के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पे डिस्कस किए थे और मैंने कहा था कि ग्राफ रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पे तैयार करने हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो क्वेश्चन मैंने लिया है अभी आपका प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, जिसके अंदर ये बोल रखा है which of the following graph is a straight line, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्राफ जो है ये आपको सीधी रेखा देगा। तो अगर मैं यहाँ पे डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाऊँ वो भी स्ट्रेट लाइन का, तो वो किस तरीके से बनता है, वो इस तरीके से बनता है, तो ये यहाँ पे सही है। इसके अलावा वेलोसिटी टाइम ग्राफ अगर हम मूविंग एक्सेलरेशन का बनाएं तो मूविंग एक्सेलरेशन का जो ग्राफ बनेगा वो इस तरीके का बनेगा, तो ये भी सही है। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है distance time graph of a u of a moving uniform acceleration, uniform acceleration का जो ग्राफ होता है वो इस तरीके का बनता है, ये आपका स्ट्रेट नहीं है। इसके अलावा जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, जो कि एक बॉडी जो अगर रेस्ट पे होगी तो उसका कैसे बनेगा, यहाँ पे इस तरीके से बनेगा। तो यहाँ पर जो कॉम्बिनेशन सही होगा वो होगा आपका ए, बी और डी। इस हिसाब से इस क्वेश्चन का पहला जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से आपको ग्राफ का अगर बेसिक नॉलेज होगा तो आप यहाँ पे क्वेश्चंस को कर पाएंगे। अब चलिए हम और क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस करें। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ग्राफ से रिलेटेड लेके आई हूँ, जिसके अंदर हम लोगों को स्पीड टाइम ग्राफ से क्वेश्चन पूछा गया है। The speed time graph of an object is a straight line. तो यहाँ पे बोल रखा है कि समय चाल का एक ग्राफ है जो कि सीधी रेखा यहाँ पे दिखा रहा है, तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आप यहाँ पे कंक्लूड करोगे। तो देखिए पहले ऑप्शन में है कि the motion of the object is a uniform motion. तो देखिए अगर यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ आप बनाते हो तो यूनिफॉर्म मोशन कुछ इस तरीके से बनता है, तो ये स्ट्रेट लाइन है, तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। इसके अलावा अगले में है कि the object is at rest, अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पे होता है तो वो भी स्ट्रेट लाइन इस तरीके से बनता है, तो ये भी सही है। इसके अलावा अगला जो स्टेटमेंट है उसमें ये बोल रखा है कि बीम की गति असमान गति है, यानी कि मोशन जो है ऑब्जेक्ट का नॉन यूनिफॉर्म है, तो वो इस तरीके से होता है, तो ये आपका स्ट्रेट नहीं होगा। तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन सही होगा कौन सा, ए और बी, जो कि आपको पहले ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने है, जिसके अंदर हम लोगों को एक और ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन दे रखा है, जिसके अंदर हम लोगों को बोल रखा है the distance time graph of an object is a straight line. तो इसी तरीके का क्वेश्चन दोबारा एक और दे रखा है, उसमें स्पीड टाइम था, इसमें डिस्टेंस टाइम है, दूरी समय ग्राफ है, जिसमें पहले ऑप्शन में बोल रखा है कि ऑब्जेक्ट आपका रेस्ट पे होगा, तो देखिए रेस्ट पे इस तरीके से बनता है, तो ये स्ट्रेट लाइन है। अगर ये यूनिफॉर्म स्पीड से मूव कर रहा है तो भी स्ट्रेट लाइन होगा। और अब यहाँ पे लास्ट में क्या दे रखा है, is moving with uniform acceleration. कई बारी हम यूनिफॉर्म शब्द की वजह से कंफ्यूज हो जाते हैं, बट आपको यहाँ पे याद रखना है कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ अगर आपका यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का दे रखा है तो वो कुछ इस तरीके से बनता है, ना कि स्ट्रेट लाइन। तो सी स्टेटमेंट यहाँ पे सही नहीं है, तो यहाँ पे करेक्ट होगा ए और बी। यहाँ पे बी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा कुछ फॉर्मूले और उनसे रिलेटेड न्यूमेरिकल हम यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है एक कार है जो कि अपनी फर्स्ट हाफ जर्नी जो है वो we one speed से ट्रैवल कर रहा है और नेक्स्ट हाफ जर्नी वो we to speed से ट्रैवल कर रहा है, तो उसका एवरेज स्पीड क्या होगा।
तो अभी मैंने आपके साथ ये फॉर्मूला भी डिस्कस किया था कि इस तरीके का क्वेश्चन आ जाए तो two x into y x plus y, ये फॉर्मूला मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। उस हिसाब से यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, यहाँ पे आपको डी ऑप्शन जो है ये करेक्ट मिल जाएगा। इसके अलावा एक प्रॉपर न्यूमेरिकल जो है ये डिस्कस कर लेते हैं, जिसके अंदर हम लोगों को क्या बोल रखा है, इस क्वेश्चन में बोल रखा है कि Rewa is driving car from her office to her home. यहाँ पे रीवा जो है ये कार चला के अपने ऑफिस से घर जा रही है, जो कि 22 किलोमीटर की दूरी पे है। अब यहाँ पे बोल रखा है she travel at a speed of 48 kilometre per hour for 10 minute. तो यानी कि वो 10 मिनट के लिए वो क्या कर रही है, उसने 48 किलोमीटर पर हार की स्पीड से ट्रैवल किया। तो पहले इतने का हम इतने पार्ट का डिस्टेंस निकाल लेते हैं। अगर मैं डिस्टेंस निकालने चलूँ तो देखिए स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, स्पीड अपॉन टाइम। तो यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछूं कि स्पीड कितनी है, तो स्पीड है यहाँ पे 48 किलोमीटर पर हार और टाइम कितना है, टाइम है यहाँ पे 10 मिनट। तो देखिए दोनों यूनिट जो होती है वो स्टैंडर्ड होनी चाहिए, 10 मिनट नहीं होगा, इसको आपको घंटों में बदलना है। तो आप क्या करेंगे, इसे आप 60 से डिवाइड कर देंगे तो 60 चला जाएगा आपका ऊपर। तो इसे आप कैलकुलेट करेंगे तो 8 किलोमीटर वो ट्रैवल कर चुकी है पहले 10 मिनट में, जो कि 22 किलोमीटर उसको पूरा ट्रैवल करना है। अब इसके अलावा अगर हम आगे देखें, she stop for 15 minute at a market to buy some item, यानी कि वो 15 मिनट के लिए दुकान में रुकती है कुछ बाजार से सामान खरीदने के लिए, और उसके बाद वो क्या कर रही है, she resume her journey at a speed of 56 kilometre per hour. Simple सी बात है, अब आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा कि यहाँ पर वो कितनी दूरी तय कर चुकी है। तो वो 8 किलोमीटर की दूरी तय कर चुकी है, हमें इतना पता है। और अब कितने किलोमीटर की दूरी बची है, तो आप कहेंगे 14 किलोमीटर की दूरी बची है। तो अगर हम ये देखें कि 14 किलोमीटर अगर वो 56 किलोमीटर पर हार की स्पीड से जाती है, जो कि लास्ट में वो जा रही है, तो कितना समय लगाएगी। तो समय के लिए हम क्या करेंगे, टाइम का यहाँ पे फॉर्मूला क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डिस्टेंस अब उसे कितना जाना है, 14 किलोमीटर। क्यों? क्योंकि 22 किलोमीटर की पूरी जर्नी है, जिसमें से 14 किलोमीटर वो यहाँ पे 8 किलोमीटर वो जा चुकी है और 14 बचा हुआ है। तो इसे आप स्पीड से डिवाइड कर देंगे। अब इसकी स्पीड कितनी है, 56 है। तो अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो वन बाई फोर हार्स यानी कि घंटे ये आ जाएगा। तो अब आपके पास सारी वैल्यू है, अब आप एवरेज स्पीड निकाल सकते हैं। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, टोटल डिस्टेंस। टोटल डिस्टेंस तो पहली लाइन में दे रखा था 22 किलोमीटर। अब टाइम की अगर हम बात करें तो देखिए पहले केस में वो जो टाइम यहाँ पे यूज़ कर रही है वो आपको निकालना है। पहले केस में कितना यूज़ कर रही है, 10 मिनट। 10 मिनट को अगर हम घंटों में करेंगे तो 10 बाई सिक्सटी कितना आ जाएगा, एक बटे छः। तो मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ। इसके अलावा सेकेंड केस में 15 मिनट, पंद्रह बटे साठ हम इसे इस तरीके से कर सकते हैं क्योंकि घंटों में आ जाएगा। और तीसरे केस में अभी मैंने आपके साथ निकाला था वो कितना आया था, वन बाई फोर।
जब आप इन सभी को कैलकुलेट करेंगे तो 22 नीचे आ जाएगा और एलसीएम लेने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा आठ बटे बारह और ये 12 आप यहाँ पे ऊपर शिफ्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपकी कैलकुलेशन जो है वो इजी हो जाएगी और आपका जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा 33 किलोमीटर पर हार, जो कि आपको पहले ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है। अब चलिए आगे के कॉन्सेप्ट को हम डिस्कस करें।
अब मैं आपके साथ नेक्स्ट चैप्टर यहाँ पे डिस्कस करूंगी जो कि ध्वनि है, यानी कि साउंड है। अब देखिए ये जो चैप्टर है आप लोगों के एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो चैप्टर है आपका थियोरी बेस्ड आपका चैप्टर माना जाता है और कहीं ना कहीं काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे छुपे हुए हैं। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि साउंड जो है, ध्वनि जो है, ये कहाँ से प्रोड्यूस होती है, तो हमारे आसपास कोई भी चीज़ें जो कंपन कर सकता है, जिसमें वाइब्रेशन हो सकता है, वहाँ से आपको साउंड प्रोड्यूस होते हुए दिखाई देगी। जैसे कि अगर आपका फ़ोन जो है अगर साइलेंट मोड पे है तो आपके साइड में भी फ़ोन रखा होगा, बट आपको ये पता नहीं चलेगा कि किसका फ़ोन आ रहा है। बट अगर उसमें वाइब्रेशन हो रहा होगा, उसमें कंपन हो रहा होगा, तो आप फील कर लेंगे कि यहाँ से साउंड जो है ये प्रोड्यूस हो रही है। तो बेसिकली साउंड जो है ऐसे ऑब्जेक्ट प्रोड्यूस करते हैं जो आपके वाइब्रेटिंग होते हैं, यानी कि जिसमें वाइब्रेशन हो सकती है। इसके अलावा यहाँ पे आपके एनसीईआरटी में कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट दे रखे हैं जो कि अलग-अलग तरीके से साउंड प्रोड्यूस करते हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे कि एयर, अगर हम ड्रम की बात करें, सॉरी, ड्रम में कहाँ से साउंड प्रोड्यूस होती है, तो अगर आपने ड्रम को देखा होगा तो ड्रम की जो ऊपर की मेम्ब्रेन होती है, जो कुछ आपको वाइट कलर की दिखाई पड़ती है, उसमें जब हम हिट करते हैं तो वो हिलती है। तो बेसिकली ड्रम का जो मेम्ब्रेन होता है इससे वाइब्रेशन होती है। इसके अलावा गिटार की अगर हम बात करें तो गिटार में आपके स्ट्रिंग्स होते हैं, वो तार होते हैं जो कि वाइब्रेट होते हैं। और फ्लूट की अगर हम बात करें, बांसुरी की अगर हम बात करें, तो इसके ऊपर इस तरीके से एयर कॉलम होते हैं जिसमें से वाइब्रेशन यहाँ पे हो सकती है। तो ये तीनों के बारे में आपको पता होना चाहिए कि किसके क्या-क्या वाइब्रेटिंग एरिया है। इसके अलावा देखिए, क्योंकि ह्यूमन बीइंग भी साउंड प्रोड्यूस करते हैं, हम मानव भी आपकी आवाज़ जो है, ध्वनि जो है वो निकालते हैं, तो कहाँ से निकालते हैं? तो हमारे गले में एक वॉइस बॉक्स होता है जिसको आप लाइरिक्स के नाम से जानोगे। अगर आप डायग्रामेटिकली देखो तो कुछ इस तरीके का दिखाई पड़ता है। जब इस एयर कॉलम में से एयर जो है वो पास होती है तो ये जो आपके यहाँ पे कॉर्ड होते हैं ये आपके फ्लिप करते हैं, हिलते हैं, जिसकी वजह से वाइब्रेशन हो जाती है। तो आपको अगर पूछा जाए कि ह्यूमन बीइंग कहाँ से साउंड प्रोड्यूस करते हैं, तो इनमें वॉइस बॉक्स होता है और यहाँ पर भी वाइब्रेशन होता है। आप देखेंगे कि आप अपने गले में हाथ रख के कुछ भी चीज़ बोलने की कोशिश करिए, आपको कंपन जैसा लगेगा। क्यों? क्योंकि जहां पर भी वाइब्रेशन होगी वहां से साउंड प्रोड्यूस होगा। इसके अलावा देखिए आपके एनसीईआरटी में एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि साउंड जो है वो आपका वैक्यूम से ट्रैवल नहीं करती है, यानी कि जहां पर कोई भी मीडियम नहीं होगा वहां से साउंड जो है प्रोड्यूस नहीं होगी। आपके एनसीईआरटी में एक बेलजार एक्टिविटी भी दे रखी है।
जिसमें एक बेल के अंदर एक, यहाँ पे एक जार के अंदर एक बेल को रखा गया और उसका जो ऑन ऑफ का बटन है वो बाहर रखा गया और यहाँ पे क्या किया गया, इस जार में से हल्का हल्का एयर जो है वो निकाला गया। तो आपने देखा कि जब इस जार में से पूरा एयर जो है वो निकल गया था तो बेल की आवाज़ आपको सुनाई नहीं पड़ रही थी, बेल बज जरूर रही थी पर आवाज़ नहीं सुनाई दे रही थी। तो हमें क्लियर होता है कि साउंड जो है इसको कोई ना कोई माध्यम चाहिए, कोई ना कोई मीडियम चाहिए ट्रैवल करने के लिए, और तीन अलग अलग तरीके के मीडियम होते हैं। सबसे पहले सॉलिड, लिक्विड और गैस, और जिसमें से सॉलिड में से सब, सबसे तेज आपकी आवाज़ निकलती है। इसका आप नॉर्मल एग्जाम्पल भी देख सकते हैं। आप अपने हाथ को दरवाजे में हिट करें, काफ़ी तेज आवाज़ सुनाई देगी। आप अपने हाथ को पानी में लहराएं, उसमें आवाज़ तो आएगी पर उतना तेज़ नहीं आएगी। आप अपने हाथ को हवा में ऐसे फहराएं, इसमें कोई आपको आवाज़ नहीं आएगी। हाँ, अगर एक स्टिक को लेके काफ़ी तेज़ आप हवा में भी फहराते हैं तो उससे भी आवाज़ आएगी। तो यहाँ पर हमें पता चला कि सॉलिड में सबसे तेज़ आवाज़ आती है, फिर लिक्विड और फिर गैस। पर जो वैक्यूम होता है उससे कोई आवाज़ आपके ट्रैवल नहीं होती। और अगर हम ह्यूमन एयर की बात करें, हमारे जो कान होते हैं इसका ऑडिबल रेंज क्या होता है, हमारे कानों का ऑडिबल रेंज होता है 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज। तो के एच जेड लिखा है, कहीं पर 20,000 भी लिखा होगा, आप वहाँ पर इस चीज़ को कंफ्यूज मत करिएगा। इसके अलावा यहाँ पर हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि साउंड ट्रैवल कैसे करता है। तो देखिए, अगर मान के चलिए कि ये एक ऑब्जेक्ट है जिस ऑब्जेक्ट को मैंने यहाँ पर हिट किया, अगर मैं इस मार्कर को आगे की तरफ हिट कर रही हूँ तो हमें दिखाई नहीं पड़ रहा, पर ये जो मार्कर है इसके आगे के जो एयर पार्टिकल है उसको दबा रहा है, दबा रहा है तो यहाँ पर एयर पार्टिकल पास आ जाएंगे और इस एरिया को बोलते हैं यहाँ पे कंप्रेशन। और जब एक बात बताइए, अगर इसमें वाइब्रेशन हो रहा है, वाइब्रेशन का मतलब क्या है? वाइब्रेशन का मतलब है कि ये आगे जाएगा तो ये पीछे भी आएगा। तो सिंपल सी बात है, अगर मैंने अपने हाथ से इस मार्कर को आगे की तरफ धक्का दिया तो आगे के एयर पार्टिकल को इसने दबाया, हाई प्रेशर एरिया क्रिएट किया, फिर उसके बाद ये पीछे भी आएगा क्योंकि वाइब्रेशन का मतलब है आगे जाना पीछे आना, तो हमने इसे आगे की तरफ धक्का दिया, फिर ये पीछे की तरफ आएगा तो एयर पार्टिकल फिर रिलैक्स हो जाएंगे, तो यहाँ पे बनेगा आपका रेयरफैक्शन। तो इस तरीके से कंप्रेशन और रेयरफैक्शन आपका बनता रहता है। और ऊपर के ये जो आपके, ये हम्प है इसको हम कंप्रेशन बोलेंगे, नीचे को रेयरफैक्शन बोलेंगे। अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स आपको पता होने चाहिए, जैसे कि फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति होती क्या है। तो देखिए, फ्रीक्वेंसी बताता है कि आपका जो वेव है उसमें नंबर ऑफ ऑसिलेशन कितने हुए हैं, नंबर ऑफ ऑसिलेशन कितने हुए हैं, ये आपका बताता है फ्रीक्वेंसी कि एक सेकेंड में कितनी बार वेव जो है ऑसिलेट किया है। तो बेसिकली आपके पेपर में क्वेश्चन कहाँ से आप आता है, आपके पेपर में पिच और फ्रीक्वेंसी को कंबाइन करके क्वेश्चन आता है। जो हमारे आवाज़ की पिच होती है, हमने ये सुना है कि किसी की पिच हाई होती है, किसी की पिच लो होती है, पिच है क्या? तो बेसिकली पिच आपका इस तरीके से डिफाइन होती है। अगर मैं ये दो आपके सामने वेव बनाऊं तो इन दोनों में से नंबर ऑफ ऑसिलेशन किस में ज़्यादा है, तो आप कहेंगे इसमें ज़्यादा है, तो इसकी पिच आपकी क्या होगी, हाई होगी।
तो बेसिकली आपको ये पता होना चाहिए कि हमारी जो पिच होती है वो किस पर डिपेंड करती है, ये आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है। टाइम पीरियड यानी कि नंबर ऑफ ऑसिलेशन होने में, एक ऑसिलेशन कंप्लीट होने में कितना टाइम लगा। इसके अलावा एम्पलीट्यूड क्या है, एम्पलीट्यूड के लिए यहाँ पर जरा हम एक बार एक वेव का एग्जाम्पल हम देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक वेव मैंने इस तरीके से बनाई और दूसरी वेव मैंने इस तरीके से बनाई, दोनों में क्या फ़र्क है? तो आप कहेंगे दोनों में हाइट का फ़र्क है। तो ये जो हाइट होती है ये आपकी क्या बताती है, ये बताती है आपकी आयाम यानी कि एम्पलीट्यूड को, और एम्पलीट्यूड पर निर्भर करती है आपकी आवाज़ की लाउडनेस। जिसकी आवाज़ यहाँ पे लाउड होगी वो आपकी क्या होगी, उसका एम्पलीट्यूड हाई होगा, और जिसका एम्पलीट्यूड आपका कम होगा उसकी आवाज़ कैसी होगी, सॉफ्ट होगी। तो आपको इतना पता होना चाहिए कि हमारी आवाज़ की जो पिच है वो आपकी फ्रीक्वेंसी पर निर्भर करती है और जो हमारी लाउडनेस है वो आयाम यानी कि एम्पलीट्यूड पर निर्भर करती है। इसके अलावा वेवलेंथ मतलब जो ये वेव का डिस्टेंस है, एक कंप्लीट वेव का जो डिस्टेंस है ये आपका क्या होगा, ये होगा आपका वेवलेंथ। तो कुछ बेसिक ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और अगर आपको किसी भी वेव की स्पीड निकालनी है, स्पीड निकालने के लिए आप करेंगे क्या, इसके फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का आप ले लेंगे यहाँ पर प्रोडक्ट। तो स्पीड ऑफ साउंड जो है वो निकालने के लिए इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होता है। तो अभी मैंने आपके साथ सभी कॉन्सेप्ट को यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश की है। अब चलिए कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ ताकि ये टॉपिक आपका अच्छे से कंबाइल हो।
अब मैं आप लोगों के साथ साउंड चैप्टर से रिलेटेड कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करना चाहती हूँ। तो देखिए पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने है, identify the incorrect statement from the following. इनमें से कौन सा कथन जो है वो गलत है, आपको चुनना है। पहले स्टेटमेंट में है कि sound can travel through vacuum, तो ये तो पहले ही सबसे पहले बिग नो आ जाएगा। क्यों? क्योंकि साउंड जो है कभी भी वैक्यूम से आपका ट्रैवल नहीं करता, तो ये स्टेटमेंट गलत है। इसके अलावा अगले स्टेटमेंट में है higher the frequency of vibration higher the pitch. मैंने कहा था कि जो आवृत्ति होती है वो आपकी उस पर क्या निर्भर करती है, उस पर यहाँ पे पिच निर्भर करती है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये कई बारी आपके पेपर में पूछा जाता है, तो आपको अच्छे तरीके से तैयार करना है। और अगला है all vibrating motion are oscillation, सभी दोलन है, सभी ऑसिलेशन है, ये भी सही है। और अगला है कि जो फ्लूट होता है उसमें आपके एयर कॉलम्स होते हैं, ये पॉइंट भी मैंने डिस्कस किया था। ये तीनों स्टेटमेंट आपके सही हैं, तो इस हिसाब से एक स्टेटमेंट आपकी गलत होगी, वो होगी आपकी पहला ऑप्शन। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं। वैसे तो कहते हैं कि जो स्पीड ऑफ साउंड होती है एयर में मिनिमम होती है, बट कौन से कंडीशन में मैक्सिमम होगी ये आप नोट्स में ऐड करिएगा। मॉइस्ट एयर जब 40 डिग्री सेल्सियस में होगा तब ये यहाँ पे मैक्सिमम देखने को मिलता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, which of the following statement is true regarding sound wave. Sound wave के संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही दे रखा है?
तो यहाँ पे पहले ऑप्शन में है कि sound wave travel fastest in gas, गलत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सॉलिड में फास्टेस्ट ट्रैवल करता है। इसके अलावा ह्यूमन बीइंग जो है वो पंद्रह हज़ार हर्ट्ज सुन सकते हैं। तो देखिए बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज तक की रेंज होती है, तो पंद्रह हज़ार तो सुन सकते हैं, ये वाला स्टेटमेंट सही है। अगले स्टेटमेंट में है sound wave can not be reflected, तो आपको एको कैसे सुनाई पड़ता है अगर आप हाइट में जाते हैं, तो इस हिसाब से ये स्टेटमेंट आपकी गलत दे रखी है। इसके अलावा अगले स्टेटमेंट में है loudness of the sound depend upon frequency. तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। क्यों? क्योंकि लाउडनेस जो होता है वे फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड ना करके ये आपकी आवृत्ति पे यानी कि एम्पलीट्यूड पर निर्भर करता है। ये मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। तो इस हिसाब से यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट सही है, यहाँ पे आपको बी स्टेटमेंट यहाँ सही दे रखा है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं जो कि है which of the following statement is incorrect. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट है? तो यहाँ पे हम लोगों को बोल रखा है कि sound from the violin and flute play at same interval at same speed, या सेम टाइम के लिए सेम स्पीड पे वो साउंड हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। ये गलत नहीं है, ये प्रैक्टिस के साथ यहाँ पे आ जाता है। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है two sound wave have same intensity will have equal loudness. Equal loudness नहीं होती, इक्वल पिच होती है। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत दे रखी है। इसके अलावा साउंड जो होगी आपकी स्पीड ऑफ साउंड जो होगी हॉट एयर की आपके रूम टेम्परेचर से ज़्यादा होती है, तो ये यहाँ पे सही दे रखा है। इसके अलावा साउंड जो होती है वो डेंसिटी से अफेक्ट होती है, तो कहीं ना कहीं मीडियम से अफेक्ट होगी तो डेंसिटी से भी अफेक्ट होगी, तो ये भी सही है। यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट गलत है? यहाँ पर बी वाला स्टेटमेंट यहाँ गलत है। I hope यहाँ तक का सेशन आपको पसंद आ रहा होगा। अब चलिए हम आगे के सेशन को यहाँ पे कंटिन्यू करें।
अब मैं आपके साथ यहाँ पे घर्षण यानी कि जो फ्रिक्शन टॉपिक है इस टॉपिक को डिस्कस करूंगी और इस टॉपिक से रिलेटेड कई बारी आपके इसके टाइप से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए, इनको हम डिटेल में यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो देखिए सबसे पहले फ्रिक्शन होता क्या है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट जो है अगर वो आगे की दिशा में मोशन कर रहा है तो उस ऑब्जेक्ट पर यहाँ पर पीछे से एक फोर्स लगता है जिसको हम फोर्स ऑफ फ्रिक्शन के नाम से जानते हैं। यानी कि हमारे पे एक अपोजिंग फोर्स लगता है और इस फोर्स को क्या बोलते हैं, इस फोर्स को हम फ्रिक्शन बोलते हैं। अब ये फ्रिक्शन लगता क्यों है? क्योंकि हमारे जो सतह होती है, सरफेस होती है, इसमें इर्रेगुलरिटी होती है दो सरफेस में, तो इस इर्रेगुलरिटी की वजह से क्या देखने को मिलता है आपको, फ्रिक्शन देखने को मिलता है। ये भी एक तरीके का कैसा फोर्स है, ये भी एक तरीके का कॉन्टैक्ट फोर्स के अंदर आता है क्योंकि दो सरफेस एक दूसरे के संपर्क में होते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको इतना पता होना चाहिए कि फ्रिक्शन कितने टाइप के होते हैं। तो बेसिकली फ्रिक्शन आपके तीन तरीके के होते हैं, एक आपका होता है स्टैटिक फ्रिक्शन, एक होता है स्लाइडिंग फ्रिक्शन और एक होता है रोलिंग फ्रिक्शन। अब देखिए ऑब्जेक्ट जो है इसमें मोशन आगे की तरफ हो रहा है, और हम ये जो फ्रिक्शनल फोर्स है पीछे की तरफ लगा रहे हैं। तो अगर ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर मूव नहीं कर रहा, यानी कि आपका मोशन जो है अभी फ्रिक्शनल फोर्स से कम है, तो इस केस में क्या होगा, यानी कि मोशन के लिए आपने जो फोर्स लगाया है वो आपका यहाँ पे जो है वो आपका फ्रिक्शनल फोर्स से कम है, तो इस केस में ऑब्जेक्ट जो है मूव नहीं करेगा और इसको हम यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन के नाम से जानते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें कि अगर हम ऑब्जेक्ट में मोशन आगे की तरफ कर रहे हैं और एक फ्रिक्शनल फोर्स पीछे की तरफ लग रहा है, बट ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे स्लाइड कर रहा है, तो यहाँ पे अगर ये स्लाइड कर रहे हैं, जैसे कि आप लोगों ने झूले वगैरह भी देखे होंगे, तो ऐसे केस में यहाँ पे स्लाइडिंग फ्रिक्शन होता है। और अगर ऑब्जेक्ट जो है एक दूसरे सतह के ऊपर यहाँ पे क्या करे, रोल करे, घूमता हुआ जाए, तो इसे हम रोलिंग फ्रिक्शन कहते हैं। अब आप कहेंगे इसमें नया क्या है, ये तो हमें पता है। आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा सबसे स्ट्रॉन्ग होता है और मतलब स्टैटिक फ्रिक्शन स्ट्रॉन्ग है या आपका यहाँ पे स्लाइडिंग या रोलिंग। तो आपको सीक्वेंस से ही पता होना चाहिए कि सबसे आपका स्ट्रॉन्ग होता है यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन, क्योंकि उसके बाद ऑब्जेक्ट जो है मूव कर लेता है तो हमें उसे ओवरकम करना होता है। तो सबसे पहले नंबर वन पे ये आ जाएगा, फिर आएगा स्लाइडिंग फ्रिक्शन और उसके बाद यहाँ पे आएगा रोलिंग फ्रिक्शन। इससे रिलेटेड कई बारी आपके प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसको आपको अच्छे तरीके से तैयार करना है। साथ ही साथ अब देखिए फ्रिक्शन है जो कि हमें अपोज कर रहा है, जो कि हमें रोक रहा है। तो अगर मान के चलिए कि हमारे मशीन जो है जब अटक अटक के चलते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं फ्रिक्शन की वजह से, फ्रिक्शन फोर्स की वजह से वो अटक अटक के चल रहे हैं, उनका मोशन सही से नहीं हो पा रहा। तो ऐसे केस में हम इस फ्रिक्शन को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं? इस केस में हम कैसे रिड्यूस करेंगे, हम उसमें कुछ ल्यूब्रिकेंट डालेंगे, हम उसमें ऑयल डाल सकते हैं, ग्रीस डाल सकते हैं। आपने देखा होगा कि जो साइकिल की चेन होती है उसमें ग्रीस डाला जाता है। इसके अलावा मशीन के कई सारे ऑयल्स होते हैं, तो यहाँ पे वो क्या करते हैं, उस सतह को, उसकी इर्रेगुलरिटी को थोड़ा सा यहाँ पे स्मूथ कर देते हैं। जितना स्मूथ सरफेस होगा उतना कम फ्रिक्शन होगा। समझिएगा, जितना स्मूथ सरफेस उतना यहाँ पे कम फ्रिक्शन, और जितना यहाँ पे रफ सरफेस उतना यहाँ पे ज़्यादा फ्रिक्शन। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर होनी चाहिए। तो बेसिकली फ्रिक्शन आया ही रफ सरफेस की वजह से। अब क्योंकि अगर ये फ्रिक्शन आया है तो इसका कुछ ना कुछ तो यहाँ पे एडवांटेज होगा, तो इसके कुछ एडवांटेजेस हैं जो कि हमें पता होने चाहिए। जैसे कि ये हमें वॉक करने में मदद करता है। हम अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो हम वॉक नहीं कर पाते। इसके अलावा हम अगर चल रहे हैं तो चलते चलते हम स्टॉप हो पाते हैं क्योंकि अपोज कर रहा है हमें पीछे से। इसके अलावा किसी चीज़ को पकड़ने में, होल्ड करने में, लिखने में, यहाँ पे मैं बोर्ड में लिख नहीं पाती अगर फ्रिक्शन नहीं होता। हम जो माचिस की तिल्ली जलाते हैं उसमें मैंने आपको पता बताया था पाउडर ग्लास के साथ साथ वाइट फॉस्फोरस होता है, और जब आप उसमें फ्रिक्शन करते हो तब जाके वो आपका रेड फॉस्फोरस में कन्वर्ट होता है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप लाइटनिंग मैस्टिक जला रहे हो उसकी मदद से। इसके अलावा यहाँ पे जो आप बिना स्लिप करके चल पा रहे हो, ये किसकी वजह से? फ्रिक्शन की वजह से। तो फ्रिक्शन एक अपोजिंग फोर्स है जिसको आप रिड्यूस भी कर सकते हो कुछ पर्टिकुलर मेथड से, जिसके कुछ एडवांटेजेस हैं और कुछ टाइप्स हैं जो कि आपको आपके एग्जाम के लिए पता होने चाहिए। अब चलिए इस टॉपिक के कुछ क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे।
अब मैं आपके साथ फ्रिक्शन चैप्टर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन डिस्कस करूंगी, जिसके अंदर पहला क्वेश्चन है which of the following statement is incorrect, यानी कि निम्नलिखित दिए गए कथन में से कौन सा कथन जो है सत्य नहीं है। तो यहाँ पे बोल रखा है कि रोलिंग फ्रिक्शन जो होता है वह आपका स्लाइडिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा होता है, या फिर स्लाइडिंग फ्रिक्शन जो होता है वो स्टैटिक फ्रिक्शन से कम होता है, स्टैटिक फ्रिक्शन जो होता है वो रोलिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा होता है, या फिर स्लाइडिंग फ्रिक्शन जो है वो रोलिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा होता है। तो इस तरीके से कॉन्सेप्ट दे रखा है, इसमें आप कंफ्यूज ना हो, इसके लिए आप साइड में यहाँ पे लिख दो कि स्टैटिक फ्रिक्शन सबसे ज़्यादा होता है, उसके बाद यहाँ पे कौन सा होता है स्लाइडिंग फ्रिक्शन, और आखिर में यहाँ पे आता है रोलिंग फ्रिक्शन। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इस हिसाब से अगर आप सी स्टेटमेंट देखें तो यहाँ पे बोल रखा है स्टैटिक फ्रिक्शन ज़्यादा होता है रोलिंग फ्रिक्शन से, स्टैटिक तो सबसे ज़्यादा होता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। इसके साथ साथ यहाँ पे बोल रखा है नेक्स्ट स्टेटमेंट में कि स्लाइडिंग फ्रिक्शन जो होता है रोलिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा होता है, तो ये भी सही है जो हमने यहाँ पे ये टर्म्स लिखे। इसके अलावा पहले स्टेटमेंट में है कि रोलिंग फ्रिक्शन स्लाइडिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा होता है, ये गलत है। साथ ही साथ बी स्टेटमेंट में है कि स्लाइडिंग फ्रिक्शन स्टैटिक फ्रिक्शन से कम होता है, ये भी सही है। तो कौन सा स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हुआ? यहाँ पे पहला जो स्टेटमेंट है ये इनकरेक्ट हुआ। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर हम लोगों को बोल रखा है आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, और इनकरेक्ट स्टेटमेंट से रिलेटेड आपको जो स्टेटमेंट है क्या दे रखा है कि friction between two surface in contact can never be eliminate on earth. तो ये सही है, हम फ्रिक्शन को यहाँ पे ख़त्म नहीं कर सकते। इसके अलावा अगला है कि रोलिंग फ्रिक्शन जो होता है वो स्लाइडिंग फ्रिक्शन से कम होता है, ये भी सही है, अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। अगले ऑप्शन में हम लोगों को बोल रखा है कि frictional force on object moving through a fluid depend on its shape, इसी वजह से स्ट्रीम लाइन शेप बनाई जाती है ताकि वो ईजिली उस फ्रिक्शन को कम कर सके, ये भी सही है। अगला है ball bearing are use to increase friction, इसे इंक्रीज करने के लिए नहीं, इसे डिक्रीज करने के लिए हम यूज़ करते हैं मशीन के पार्ट्स में। इस क्वेश्चन का डी जो ऑप्शन है ये इनकरेक्ट है, इसी वजह से ये इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन है।
अब मैं आपके साथ नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे डिस्कस करूंगी जो कि है फोर्स एंड प्रेशर। अब देखिए ये जो चैप्टर है ये न्यूमेरिकल पर्सपेक्टिव से और इसके कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि डायरेक्ट यहाँ पे पूछे जाते हैं। जैसे कि अगर मैं फोर्स की बात करूँ, बल की बात करूँ, तो बेसिकली ये है क्या, जब आप किसी चीज़ को पुश या फिर पुल करते हैं तो वहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, आप यहाँ पे बल लगा रहे हैं, आप यहाँ पे फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। और इसकी एसआई यूनिट की अगर हम बात करें तो इसकी एसआई यूनिट होती है न्यूटन, जिसको आप एन से यहाँ पे डिनोट करते हो। अब ये जो पुश और पुल अगर आप चीज़ों को करोगे तो इसकी वजह से कुछ चीज़ों में परिवर्तन आता है। आप किसी चीज़ की दिशा यानी कि जिसकी डायरेक्शन में आप फोर्स लगा रहे हो उसको आप चेंज कर सकते हो।
आप किसी भी ऑब्जेक्ट का जो यहाँ पे मोशन है वो चेंज कर सकते हो, यानी कि किसी ऑब्जेक्ट को आप रेस्ट से मोशन में ला सकते हो, रुकी हुई चीज़ों को आप चलाना शुरू कर सकते हो। और यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर मोशन वाली चीज़ों को आप रेस्ट में भी ला सकते हो। तो ये दो चीज़ें आप कर सकते हो। इसके अलावा किसी भी ऑब्जेक्ट का आप यहाँ पे शेप चेंज कर सकते हो। आप कहेंगे कि शेप कैसे चेंज करेंगे, आप एक स्पॉन्ज बॉल लीजिए, उसको आप प्रेशर लगाइए, उस पर सॉरी उस पर फोर्स लगाइए, तो क्या होगा, उसका शेप जो है वो चेंज हो जाएगा। तो डायरेक्शन चेंज कर सकते हो, स्टेट ऑफ मोशन आप चेंज कर सकते हो और उसकी शेप आप चेंज कर सकते हो, उसका लेंथ आप चेंज कर सकते हो। लेंथ कैसे चेंज करोगे, अगर मेरे पास एक स्प्रिंग है, स्प्रिंग को मैं दोनों तरफ से खींच दूँ तो क्या होगा, उसका लेंथ भी चेंज हो जाएगा। तो ये सभी चीज़ें किसके वजह से होती है, फोर्स की वजह से होती है। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वे कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स से पूछा जाता है कि कौन कौन से फोर्सेस कॉन्टैक्ट फोर्स है और कौन कौन से नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है। तो देखिए कॉन्टैक्ट फोर्स जिसमें चीज़ें संपर्क में होती हैं, जैसे कि जब आप अपने मसल्स का प्रयोग करते हैं तो उसको आप मस्कुलर फोर्स बोलते हो। इसके अलावा यहाँ पर अभी मैंने आपके साथ फ्रिक्शन डिस्कस किया। फ्रिक्शन किसके वजह से आया था, जो घर्षण था वो किसके वजह से आया था, वो यहाँ पे सरफेस में इरेगुलरिटी होने की वजह से आया था। तो दो सरफेस संपर्क में है तभी तो फ्रिक्शन हो रहा है। तो ये दोनों फोर्सेस आपके कॉन्टैक्ट फोर्स होंगे। और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स में जैसे कि जो ग्रेविटी यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल लगा रही है, ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया। इसके अलावा मैग्नेट द्वारा जो मैग्नेटिक फोर्स यहाँ पे लगाया जाता है, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से फोर्सेस आपके यहाँ पे कॉन्टैक्ट फोर्स होते हैं, कौन-कौन से नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होते हैं। अब क्योंकि आपको फोर्स के साथ साथ यहाँ पे प्रेशर के बारे में भी पढ़ना है, तो प्रेशर होता क्या है, तो प्रेशर बेसिकली जो दाब होता है वे अगर आप फोर्स लगाओ किसी एक फिक्स एरिया में तो वो आपका प्रेशर बन जाता है। और यहाँ पर प्रेशर और एरिया एक दूसरे से इनवर्स प्रोपोर्शन होता है। इससे रिलेटेड कई सारे कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं। आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा कि आपका जो स्कूल बैग है उसका स्ट्रैप चौड़ा क्यों होता है, क्यों? क्योंकि एरिया ज़्यादा होगा तो प्रेशर कम लगेगा। इसके अलावा नाइफ जो है वो धारदार क्यों होती है, तो देखिए नाइफ जो है जिस जगह से ज़्यादा धार वाली होगी उसका एरिया कम है तो प्रेशर ज़्यादा लगेगा और चाकू वो ईजिली किसी चीज़ को काट लेगा। तो इससे रिलेटेड आपके कॉन्सेप्ट यहाँ पे पूछे जाते हैं। साथ ही साथ प्रेशर यहाँ पे लिक्विड में भी लगता है और गैस में भी लगता है। तो देखिए लिक्विड जो है यहाँ पर जो अपवर्ड फोर्स लगाती है उसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, इसको यहाँ पे बायंट फोर्स बोलते हैं, जो कि लिक्विड द्वारा लगाया जाता है। ये टर्म आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ अगर मेरे पास एक लिक्विड कंटेनर है, ध्यान से सुनिएगा, अगर एक लिक्विड कंटेनर है जिसमें मैं क्या करूं, पानी भर के अलग-अलग जगह पे होल कर दूं अलग-अलग हाइट पे, तो देखिए अलग-अलग हाइट पे अगर इसे होल किया जाएगा, जो सबसे नीचे वाला होल होगा उससे सबसे प्रेशर में आपका पानी जो है यहाँ पे निकलेगा। इससे रिलेटेड कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि अगर अलग-अलग हाइट में पानी अलग-अलग हाइट में क्या किया, छेद किया जाए तो कौन से से आपका पानी सबसे स्पीड में निकलेगा, तो ए से, उसके बाद बी से, उसके बाद सी से। तो ए वाले का प्रेशर जो है सबसे ज़्यादा लगेगा। इसके अलावा अगर हम गैस की बात करें तो देखिए गैस जो है वो जिस भी कंटेनर में होते हैं उसमें क्या करते हैं, सारी जगह पे इक्वल फोर्स जो है वो एग्जर्ट करते हैं। इसके साथ साथ एक और कॉन्सेप्ट है कि अगर एक यहाँ पे मैंने बॉल में क्या किया, पानी भर के उसमें छेद किया, तो इस केस में अगर ये इक्वल हाइट में होंगे तो पानी कैसे निकलेगा, यहाँ पर इक्वल अमाउंट में पानी सब जगह से निकलेगा। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जाते हैं। साथ ही साथ हमारे अगर हम प्रेशर की बात कर रहे हैं तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर टर्म को भी पढ़ना है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है, जैसे कि आपको पता है कि हमारे एटमॉस्फेयर में अलग-अलग लेयर होती हैं, तो एटमॉस्फेयर जो हमारे अर्थ सरफेस पर प्रेशर लगाता है उसको हम क्या कहेंगे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहेंगे। आपके एग्जाम में कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, आपके एग्जाम में कॉन्टैक्ट नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है। इसके अलावा जो पुश एंड पुल की वजह से चेंजेस किससे हुए, इसके साथ साथ ये हाइट वाला कॉन्सेप्ट, इसके अलावा जैसे मैंने स्कूल बैग और नाइफ वाला कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस किया, यहाँ से आपके पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब एक और चैप्टर रह गया, उस चैप्टर को हम कंप्लीट करते हैं, फिर आज के सेशन को वाइंड अप करेंगे।
अब हम यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चैप्टर कवर करेंगे जो कि है हीट। अब देखिए ये जो हीट चैप्टर है आपके फिजिक्स में एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है और साथ ही साथ इस चैप्टर में से थियोरेटिकल कंटेंट जो है इजीली पूछा जाता है। तो देखिए हीट जो है, ऊष्मा जो है, ये करती क्या है, ये एनर्जी के एक फॉर्म को एक सब्सटेंस से दूसरे सब्सटेंस में ट्रांसफ़र करती है। तो देखिए हीट जो है एनर्जी का एक फॉर्म है जो कि एक सब्सटेंस से दूसरे सब्सटेंस में ट्रांसफ़र होता है और इसके एग्जाम्पल में आप यहाँ पे देख सकते हैं एक हॉट कप ऑफ टी लिया हुआ है। अब देखिए जैसे ही आप एक कप में टी डालोगे तो स्टार्टिंग में वो हॉट होगा, पर धीरे धीरे इसकी जो हॉटनेस है वो सराउंडिंग में चली जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो रही है, यहाँ पे हीट जो है ये ट्रांसफ़र हो रही है। साथ ही साथ यहाँ पे हमें बता रखा है कि हीट को ट्रांसफ़र करने के लिए तीन अलग-अलग तरीके होते हैं, जिसमें सबसे पहले यहाँ पे आ जाता है कंडक्शन, फिर आ जाता है कन्वेक्शन, फिर आ जाता है रेडिएशन। अब जरा हम इनको एक एक करके यहाँ पे डिटेल में समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले अगर मैं कंडक्शन की बात करूँ, चालन की बात करूँ, तो देखिए कंडक्शन जो होता है ये आपके किसी सरफेस के कॉन्टैक्ट में आने पे, टच करने पे आपको ये चीज़ फील होगा और साथ ही साथ इसमें एक एरिया से दूसरे एरिया में ही ट्रांसफ़र होती है। अगर हम इसे डायग्रामेटिकली समझने की कोशिश करें तो देखिए डायग्रामेटिकली हमें यहाँ पे बता रखा है कि यहाँ कंडक्शन हो रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये जो कंटेनर है, इस कंटेनर को जहाँ से आप टच करोगे वो जो साइड होगा वो आपका हीटअप हो जाएगा। तो धीरे-धीरे आपको फील होगा कि बर्तन आपका हीट हो रहा है। तो इस जगह पर आपको कंडक्शन जो है, चालन जो है फील हो रहा है। कन्वेक्शन जो है ये कहाँ पे फील होता है, तो देखिए जो वाटर मॉलिक्यूल आपके गर्म हो रहे हैं, तो देखिए स्टार्टिंग में ये स्टैटिक
स्टेट पे थे, यानी कि हिल नहीं रहे थे, और धीरे धीरे इनमें इस तरीके से सर्कुलर मोशन हो जाता है। तो जो कन्वेक्शन है आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा, ये आपको लिक्विड में देखने को मिलेगा, और क्योंकि लिक्विड अब गैस में कन्वर्ट हो रहे हैं तो लिक्विड और गैस दोनों ही, ही आपको कन्वेक्शन जो है देखने को मिलेगा। इसके अलावा रेडिएशन की अगर मैं बात करूँ तो रेडिएशन जो है, जैसे कि यहाँ पे हम इसे हीट कर रहे हैं तो नीचे से आग की लपटें आ रही हैं, तो ये आपको गैसेस में ईजिली मतलब हमारे आसपास देखने को मिलेगा, और सोलर रेडिएशन भी हम लोगों के अर्थ सरफेस तक इसी तरीके से पहुंचते हैं। तो ये कुछ वे है जिससे हीट यहाँ पे ट्रांसफ़र होते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हम लोगों को थर्मामीटर के बारे में बता रखा है, क्योंकि अगर हम हीट यानी कि ऊष्मा की बात करें तो इसको मेज़र करने वाला जो डिवाइस होता है इसको आप थर्मामीटर के नाम से जानते हैं। और थर्मामीटर जो होते हैं वो दो तरीके के हो सकते हैं, एक क्लिनिकल और एक लेबॉरेटरी थर्मामीटर। जो क्लिनिकल थर्मामीटर होता है ये हमारी बॉडी के टेम्परेचर को मेज़र करता है, जबकि जो लेबॉरेटरी थर्मामीटर होता है वो लैब में रखे हुए जो ऑब्जेक्ट होते हैं उनके टेम्परेचर को मेज़र करने के काम आता है। और क्लिनिकल थर्मामीटर और लेबॉरेटरी थर्मामीटर का रेंज आपके पेपर में पूछा जाता है, जो कि मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ। क्लिनिकल थर्मामीटर का जो रेंज होता है ये 35 से लेकर 42 डिग्री सेल्सियस तक होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। और जो लेबॉरेटरी थर्मामीटर होता है इसका रेंज काफ़ी ज़्यादा होता है, इसका माइनस टेन से लेकर आपका 110 डिग्री सेल्सियस तक का रेंज आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे आपके एनसीईआरटी में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट पूछा जाता है कि जो ह्यूमन बॉडी है वो किस टेम्परेचर पे यहाँ पे किस टेम्परेचर पे वर्क करती है, या सामान्य तापमान जो ह्यूमन बॉडी का होता है वो कितना होता है। तो जो सामान्य ताप होता है एक मानव शरीर का वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इस चैप्टर को एंड होते हुए हम लोगों को दो इंपॉर्टेंट टर्म यहाँ पे बताए गए, एक है यहाँ पे, अ, सी ब्रीज़ और एक है लैंड ब्रीज़। अब देखिए इसको याद कैसे रखेंगे और इससे क्वेश्चन कैसे आएंगे ये मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। सबसे पहले तो आपको इसका फिनोमिना जो है वो अच्छे तरीके से समझना होगा कि जो सी ब्रीज़ है आपको डे टाइम में देखने को मिलता है। अब डे टाइम में देखने को मिलेगा क्या, तो देखिए दिन के समय में क्या हुआ, जो लैंड होती है ये आपकी ज़्यादा गर्म हो जाती है धूप के आने से, तो लैंड जो हुई ये आपकी ज़्यादा हॉट हो गई और हॉट एयर जो है वो आपके ऊपर की तरफ चले जाती है, ये आपको पता होगा। और जो यहाँ पे पानी था ये अभी गर्म हो रहा है पर उतना ज़्यादा गर्म नहीं है। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा कि इस समय क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि हीट जहाँ पे कोल्ड होता है वहाँ से हॉट की तरफ, या हॉट जहाँ होता है वहाँ से कोल्ड की तरफ ट्रांसफ़र होता है, ताकि सारी चीज़ें बैलेंस रहे। तो इस केस में क्या होगा, सी से, यहाँ पर मैंने सी बना रखा है, सी से कोल्ड एयर जो है ये आपकी क्या होगी, ये कोल्ड एयर आपकी ट्रैवल होगी कहाँ की तरफ, लैंड की तरफ।
क्यों? क्योंकि कोल्ड एयर, अब सुनिएगा जरा ध्यान से, ये जो ठंडी हवा है वो आपकी कहाँ से आ रही है? तो वो आपकी आ रही है सी से, और वो सी से आ रही है, इसी वजह से इसे सी ब्रीज़ बोला जाता है। और अगर हम लैंड ब्रीज़ की बात करें तो ये आपको नाइट के टाइम में देखने को मिलेगा। तो देखिए दिन के समय में ज़मीन जो थी वो बहुत तप गई, अब रात के समय में क्या है, रात के समय में पानी जो है वो गर्म हो जाता है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो लैंड है वो अब कोल्ड हो गया। तो इस केस में क्या होगा कि जो पानी समुद्र के ऊपर का जो एयर है वो हॉट एयर ऊपर की तरफ चला जाएगा और कोल्ड एयर जो है इस बारी अब लैंड से सी की तरफ जाएगा रात के समय में, इसीलिए इसे लैंड ब्रीज के नाम से जाना जाता है। I hope ये जो कॉन्सेप्ट मैंने आपके साथ अभी डिस्कस किए ये आपको क्लियर हुए होंगे। अब चलिए हम आगे के कॉन्टेंट को डिस्कस करें। अभी मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पे हीट चैप्टर का कॉन्सेप्ट डिस्कस किया और हीट से रिलेटेड जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं वो mode of transfer of heat से क्वेश्चन पूछे गए। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को एक यहाँ क्वेश्चन दे रखा है जिसके अंदर पूछ रखा है the purpose of streamlining the body of a ship is to be, यानी कि जहाज का जहाज जो पानी में चलता है उसमें जो एक तरीके से धारा रेखीय जो बनती है, यानी कि स्ट्रीमलाइन बॉडी का क्या पर्पस है। तो देखिए स्ट्रीमलाइन बॉडी जिसमें भी होती है, चाहे आप एरोप्लेन ले लो, चाहे आप बर्ड्स ले लो, चाहे आप शिप ले लो, वो इसलिए होती है कि आगे के फोर्स को वो रिड्यूस कर सके। तो पानी के अंदर किस तरीके का फोर्स लगेगा, पानी के अंदर ड्रैग लगेगा, फ्लूइड ड्रैग लगता है जिसको वो रिड्यूस करना चाहता है। थ्रस्ट यानी कि अपवर्ड फोर्स यहाँ पे इस चीज़ को इंक्रीज़ नहीं कर रहा, वाटर डिस्प्लेसमेंट को नहीं बढ़ा रहा, इसके अलावा डेंसिटी यहाँ पे कम नहीं कर रहा। वो जो ड्रैग लग रहा है एक तरीके से जो उसे पीछे की तरफ धकेल रहा है, उस चीज़ को वो क्या करना चाहता है, ओवरकम करना चाहता है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का पहला जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is not true regarding mode of transfer of heat, यानी कि जो यहाँ पे ऊष्मा का स्थानांतरण होता है इसके माध्यम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है आपसे पूछ रखा है। तो देखिए पहला ऑप्शन है कि convection takes place in liquid and gas. तो लिक्विड में इस तरीके से सर्कुलर मोशन बनता है और आपको पता है कि लिक्विड को आप गर्म करोगे तो वो अल्टीमेटली भाप बनेगा ही बनेगा। तो अगर वो भाप बनेगा तो लिक्विड और गैस दोनों में ही कन्वेक्शन होना चाहिए। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही दे रखा है। अब अगला स्टेटमेंट है कि जो विकिरण है, जो रेडिएशन है आपका गैसेस में नहीं होता। तो देखिए अगर आपके आसपास कुछ भी नहीं है तो गैस तो प्रेजेंट है ही, और जब हम आग लगा रहे हैं तो रेडिएशन निकल रही है तो आसपास गैस तो होगी, और यहाँ पे बोल रखा है गैस में नहीं होता, तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया। अगला स्टेटमेंट है कि conduction takes place in gases. Conduction जो होता है वो आपका सॉलिड लिक्विड गैस हर जगह आपको देखने को मिलेगा, तो ये स्टेटमेंट सही है।
अगले ऑप्शन में है heat can be transferred through more than one mode simultaneously, यानी कि हीट जो होती है एक मोड से दूसरे मोड तक साइमल्टेनियसली ट्रांसफ़र होती है, बिल्कुल सही। और इनफैक्ट एक सब्सटेंस से दूसरे सब्सटेंस में भी होती है, इस हिसाब से ये स्टेटमेंट भी सही है। यहाँ जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो है radiation can not takes place in gases. इस क्वेश्चन का बी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब मैं आपके साथ फोर्स एंड प्रेशर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे डिस्कस करूंगी, जिसके अंदर पहला क्वेश्चन यहाँ पे है कि चार ग्लास सिलेंडर है ए बी सी डी, जिसमें सेम लेंथ और सेम डायमीटर यहाँ पे हमें दे रखा है और वाटर जो है इसमें 20 मीटर तक यहाँ पे हमें फिल करके दे रखा है। अब यहाँ पे हम लोगों को ये जो चार अलग-अलग सिलेंडर है इसमें 20 मीटर तक यहाँ पे वाटर जो है ये फिल कर रखा है, तो चार इस तरीके से आप सिलेंडर बना सकते हैं, जिसमें से जो सिलेंडर ए है उसमें 5 मीटर पे यहाँ पे हाइट किया पे छेद किया गया, बी में यहाँ पे 8 मीटर पे छेद किया गया, सी में 10 मीटर पे और डी में 12 मीटर पे। यहाँ पे हमसे पूछ रखा है कि कौन सा होल से सबसे फास्टेस्ट यहाँ पे पानी निकलेगा, तो जो होल सबसे नीचे होगा उससे आपको सबसे फास्टेस्ट पानी निकलता हुआ दिखेगा। इस क्वेश्चन का ए जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है why is it easier to carry a bag with large and broad step. तो देखिए मैंने आपको बताया था प्रेशर जो होता है वो होता है फोर्स अपॉन एरिया, और जहाँ पर एरिया जो है वो आपका ज़्यादा होगा वहाँ पर आपका प्रेशर कम होगा। तो देखिए इससे क्या होगा, इससे हम प्रेशर को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, ना कि फोर्स को कम कर रहे हैं। फोर्स को तो हम कम कर ही नहीं सकते, तो प्रेशर आप बढ़ा नहीं रहे, प्रेशर आप फोर्स आप इंक्रीज़ नहीं कर रहे, फोर्स आप डिक्रीज़ नहीं कर रहे, इससे आप प्रेशर को कम करने की कोशिश कर रहे हो ताकि आप पे दबाव जो है यहाँ पे कम लगे। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने है, an object is floating in water with one fourth of its volume, मतलब एक चौथाई वॉल्यूम पे वो जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे वो फ्लोट कर रहा है, इसके बारे में हमें यहाँ पे बता रखा है। अब यहाँ पे हमें पूछ रखा है which of the following statement is correct, इनमें से कौन सा कथन यहाँ पे सही होगा, हमें वो कथन यहाँ पे पहचानना है। तो देखिए मैंने आप लोगों के साथ बाइंड फोर्स के बारे में डिस्कस किया था कि ये बाइंड फोर्स क्या होता है। बाइंड फोर्स क्या होता है, जब लिक्विड जो है आपका अंदर की तरफ से जो फोर्स लगा है उस फोर्स को बोलते हैं। तो सबसे पहले तो अगर यहाँ पे ऑब्जेक्ट फ्लोट कर रहा है और वो भी पानी में है तो बाइंड फोर्स ना लगे ऐसा हो नहीं सकता। और अगर वो यहाँ पे सतह में फ्लोट कर रहा है तो बाइंड फोर्स जो होगा ऑब्जेक्ट की वेट के इक्वल नहीं होगा, यहाँ पर उससे ज़्यादा होता है, इसी वजह से उसके सरफेस पे वो फ्लोट कर रहा है। यहाँ पर जो ऑप्शन है आपका पहला ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए हम कुछ और कॉन्सेप्ट हैं उनको यहाँ कवर करते हैं ताकि ये सेशन यहाँ पे कंप्लीट हो।
अब हम आज के सेशन का लास्ट टॉपिक यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो कि है इलेक्ट्रिसिटी यानी कि विद्युत। यहाँ पर से आपसे अलग-अलग एरिया से क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सभी एरिया के कॉन्सेप्ट को मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी और उसके बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने आप लोगों के सामने एक सर्किट जो है ये रेडी किया है। अब अगर मैं आप लोगों से एक सवाल पूछूं कि इस सर्किट में बल्ब ग्लो होगा या नहीं होगा, तो आप क्या जवाब देंगे? तो देखिए सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखेंगे कि बैटरी जो है वो सही से लगी या नहीं लगी। तो देखिए एक साइड पॉजिटिव टर्मिनल, एक साइड नेगेटिव टर्मिनल, ये सही है। और ये जो की है ये आपकी यहाँ पे क्या होनी चाहिए, इस तरीके से आपकी ऑन होनी चाहिए। अगर हमने की को ऑन किया यानी कि स्विच को ऑन किया, तब जाके आपका क्या होगा, यहाँ से इलेक्ट्रिक करंट जो है वो फ्लो होना स्टार्ट होगा और बल्ब आपका ग्लो करना स्टार्ट होगा। तो बेसिकली सर्किट आपके दो तरीके के होते हैं, एक आपका होता है क्लोज सर्किट और एक होता है ओपन सर्किट। और जो क्लोज सर्किट होता है इस केस में बल्ब जो है आपका ग्लो करता है, और ओपन सर्किट यानी कि कहीं पर से भी आपका सर्किट अगर इनकम्प्लीट है तब आपका बल्ब जो है वो ग्लो नहीं करेगा। तो क्वेश्चन यहाँ पे इस तरीके से पूछा जाता है कि एक लड़की है जो कि सर्किट यहाँ पे रेडी कर रही है और वो सर्किट रेडी करते हुए उसके वायर छोटे पड़ गई, तो उसे क्या चीज़ें यूज़ करनी चाहिए? उसे यहाँ पे कॉपर की वायर यहाँ पे यूज़ करनी चाहिए या फिर ग्लास यूज़ करना चाहिए या फिर वो एक थ्रेड यूज़ करे, थ्रेड यूज़ करे, इसके अलावा प्लास्टिक यूज़ करे। तो आपको पता है कि कौन सी चीज़ें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगी वो चीज़ें उसे यूज़ करनी चाहिए, यानी कि कौन सी चीज़ उसकी गुड कंडक्टर है। तो यहाँ से आपको इस तरीके का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसके अलावा इस सर्किट के अंदर एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जो कि है आपका बल्ब। अब देखिए बल्ब जो है ये ग्लो कैसे करता है और इससे रिलेटेड आपको कुछ कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए। अगर हम एक ट्रेडिशनल बल्ब को देखें तो इसके अंदर इस तरीके की एक लाइन होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम यहाँ पे टंगस्टन यानी कि ये बेसिकली फिलामेंट होता है जो कि किसका बना होता है, ये आपका टंगस्टन का बना होता है। क्वेश्चन यहाँ से आता है कि टंगस्टन की क्या प्रॉपर्टी है। तो सबसे पहले तो देखिए इसका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, मींस ये ज़्यादा टेम्परेचर को भी ये सर्वाइव कर लेता है। साथ ही साथ इसका हाई रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलता है। रेजिस्टेंस यानी कि करंट को जो ब्लॉक करने की प्रॉपर्टी है, अभी मैं ओम्स लॉ के साथ डिस्कस करूंगी। तो आपको टंगस्टन की ये दो क्वालिटी यहाँ पे अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए एग्जाम के लिए। इसके अलावा फ्यूज जो है आपके सर्किट में यूज किया जाता है जिसको हम सेफ्टी डिवाइस के लिए यूज करते हैं। तो बेसिकली ये आपके इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को डैमेज होने से बचाता है। अब ये जो सेफ्टी डिवाइस है इसकी क्या क्वालिटी है, सबसे पहले इसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, यानी कि अगर ज़्यादा करंट आए तो ये खुद ब्रेक हो जाता है और आपके डिवाइसेस को ये एक तरीके से सिक्योर रखता है, तो इसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है और हाई रेजिस्टेंस यहाँ पे इसका देखने को मिलता है। तो इससे रिलेटेड कई बारी आपसे यहाँ पे फिलामेंट के बारे में, आपसे फ्यूज़ के बारे में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये आपको अच्छे से पता होने चाहिए। साथ ही साथ जैसा मैंने कहा हमें ओम्स लॉ देखना है, किसी भी सर्किट के अंदर यहाँ पे आपका जो यहाँ इलेक्ट्रिक करंट जो फ्लो होता है इसके लिए एक लॉ यहाँ पे बनाया गया है कि जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो आपका इलेक्ट्रिक करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसी भी सर्किट के अंदर। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि अगर इस प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को आप हटाते हैं तो एक नया टर्म आएगा जिसको आप क्या बोलते हैं, जिसको आप रेजिस्टेंस के नाम से जानते हैं। क्या है ये रेजिस्टेंस? रेजिस्टेंस बेसिकली आपके वायर की प्रॉपर्टी होती है कि ये करंट को कितना ब्लॉक कर सके। अब आप कहेंगे कि करंट ब्लॉक हो रहा है, हमें कैसे पता चल रहा है? आपका डिवाइस गर्म हो रहा है तो डिवाइस गर्म हो रहा है तो यहाँ पे रेजिस्टेंस वर्क कर रहा है। अब रेजिस्टेंस के कुछ फैक्टर्स होते हैं जो आपको पता होना चाहिए। रेजिस्टेंस जो है आपका लेंथ ऑफ कंडक्टर पे डिपेंड करता है। लेंथ पे ये आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी कि रेजिस्टेंस जो होता है वे आपका बढ़ेगा जब आपका लेंथ बढ़ेगा कंडक्टर का। इसके अलावा दूसरा एरिया पर ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि जितनी मोटी ता-, तार उतना कम रेजिस्टेंस, तो यहाँ पे इन्वर्स प्रोपोर्शन होता है। इसके अलावा तीसरा फैक्टर होता है नेचर ऑफ कंडक्टर, यानी कि किस क्वालिटी का लिया है और कितना टेम्परेचर आप प्रोवाइड कर रहे हो। तो इन दोनों को मिलाकर यहाँ पे एक फॉर्मूला बनता है, R is directly proportional to यहाँ पे एल बाई ए, और इसमें प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को अगर हम हटाते हैं तो R equals to rho L by A, ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। इससे रिलेटेड अभी हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ कुछ लिक्विड्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। कुछ आपके गुड कंडक्टर होते हैं, कुछ आपके बैड कंडक्टर होते हैं। गुड कंडक्टर में जैसे कि सॉल्ट वाटर हो गया, सॉल्ट वाटर हो गया, इसके अलावा विनेगर आप यहाँ पे ले सकते हैं, इसके अलावा टैप वाटर आप ले सकते हैं, ये आपके गुड कंडक्टर कहलाते हैं। इसके अलावा अगर हम पुअर कंडक्टर या बैड कंडक्टर की बात करें तो ये होते हैं आपके डिस्टिल्ड वाटर। अब देखिए डिस्टिल्ड वाटर को पुअर कंडक्टर बोलते हैं हम, इंसुलेटर नहीं बोलते। क्यों? क्योंकि इसमें अगर आप सॉल्ट डालेंगे तो ये आपका गुड कंडक्टर बन सकता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पर आप हनी लिख सकते हैं, इसके अलावा शुगर सोल्यूशन लिख सकते हैं। ये आपके क्या हैं, ये आपके पुअर कंडक्टर हैं। बेसिकली जो आपके आयंस प्रोड्यूस करते हैं वो गुड कंडक्टर, जो आपके आयंस प्रोड्यूस नहीं करते वो आपके पुअर कंडक्टर। अब इस टॉपिक के कुछ क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगी और मैं उम्मीद करूँगी कि ये सेशन आपको पसंद आया होगा।
अब मैं आप लोगों के साथ इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के कुछ और क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करूँगी। तो देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने है जिसमें बोल रखा है a tester was used to check the conduction of electricity through a liquid. एक लिक्विड में कंडक्शन चेक करने के लिए एक टेस्टर को यूज़ किया गया। It is found that the tester of the bulb did not glow, और ये देखा गया कि उसमें जो बल्ब है वो जल नहीं रहा। Which of the following two statement will able to explain the observation. तो टेस्टर का जो बल्ब है वो क्यों ग्लो नहीं कर रहा होगा, इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए पहला रीज़न ये हो सकता है कि जो सर्किट हो वो इनकम्प्लीट हो, इनकम्प्लीट होने में भी बल्ब ग्लो नहीं करता। इसके अलावा ये है कि the current through the tester was too weak. ऐसा हो सकता है कि करंट तो फ्लो हो रहा हो पर वो इतना कम हो कि उसे यहाँ पे डिटेक्ट नहीं किया जा सकता। यहाँ पर दोनों ही ऑप्शन सही है, बोथ ए एंड बी जो है ये करेक्ट आंसर होगा।
अब अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, which of the following material is best suited to make a fuse wire. अब देखिए यहाँ पे मैंने आपके साथ जो फ्यूज़ होता है इसके बारे में डिस्कस किया था कि फ्यूज़ की क्या क्वालिटी होती है। अगर हम फ्यूज़ की क्वालिटी के बारे में बात करें तो फ्यूज़ की क्या क्वालिटी होती है, फ्यूज़ जो है हमारे इलेक्ट्रिकल डिवाइस में एज अ सेफ्टी मेजर इसे यूज़ किया जाता है और ये जो सेफ्टी मेजर यूज़ किया जाता है और इससे रिलेटेड हमें दो टर्म पूछे गए हैं कि इनमें से कौन सा मटेरियल जो है एक अच्छा फ्यूज़ बन सकता है, आपको चूज़ करना है। तो पहले मटेरियल में है कि इसका मेल्टिंग पॉइंट हाई होगा, रजिस्टि रजिस्टिविटी इसकी लो होगी, तो इस तरीके का कॉम्बिनेशन दे रखा है। सारे कॉम्बिनेशन सब में फंसने से अच्छा आपको फ्यूज़ की क्वालिटी पता होनी चाहिए कि फ्यूज़ एक सेफ्टी डिवाइस है जो कि खुद मेल्ट होके हमारे इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस को बचा लेता है। तो इसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है ये आपका लो देखने को मिलता है। तो दो ऑप्शन मैं आपको दे रखे हैं। साथ ही साथ इसकी जो रजिस्टिविटी होती है ये आपको हाई देखने को मिलती है। तो यहाँ पर जो करेक्ट कॉम्बिनेशन बैठेगा वो बैठेगा जेड में, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब हम यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से रिलेटेड कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जिसमें पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, which of the following solution in water do not conduct electricity. तो देखिए नींबू पानी यानी कि नींबू का जो रस होता है, लेमन जूस, वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। कास्टिक सोडा करता है, कॉमन सॉल्ट करता है, पर अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था जो सिरका होता है, जो शुगर सॉल्यूशन होता है, ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। इस हिसाब से इस क्वेश्चन का बी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what would be the effect of electrical resistance of a wire if length and area of cross section both are double. तो देखिए रेजिस्टेंस की बात की है, लेंथ और एरिया की बात की है, तो इसका फॉर्मूला हम रिवाइज करते हैं। इसका फॉर्मूला था R equal to rho L by A. ये कैसे बना फॉर्मूला? जो रेजिस्टेंस होता है कुछ फैक्टर्स पर निर्भर करता है। सबसे पहले तो लेंथ ऑफ कंडक्टर पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, एरिया पर ये इनवर्स प्रोपोर्शनल होता है, और दोनों से हम रिलेट करके फॉर्मूला बनाएं तो R equals to rho L by A formula होता है। अब इसमें बोल रखा है कि लेंथ को भी डबल कर दो तो लेंथ को टू से मल्टीप्लाई कर दो, एरिया को भी टू से मल्टीप्लाई कर दो क्योंकि एरिया को भी डबल करने की बात की गई है तो टू से टू कट जाएगा। अगर दोनों को डबल कर दिया जाए तो रेजिस्टेंस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, तो रेजिस्टेंस will remain unchange इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस क्वेश्चन का डी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को बोल रखा है which of the following set comprises liquid which are good conductor of electricity. इनमें से कौन से आपके गुड कंडक्टर होंगे ये हमसे पूछ रखा है। तो देखिए सेकेंड ऑप्शन में आपको एक जगह पे डिस्टिल वाटर दिख रहा है, डिस्टिल वाटर गुड कंडक्टर नहीं होता।
इसके अलावा यहाँ पर अगर हम सी ऑप्शन में देखें तो लेमन जूस आपका गुड कंडक्टर है, विनेगर आपका गुड कंडक्टर है, टैप वाटर गुड कंडक्टर है। पर अगर आप यहाँ पर नीचे डी ऑप्शन में आते हैं तो वेजिटेबल ऑयल आपका पुअर कंडक्टर है, जो कि आपको दोनों ऑप्शन मिल रहा है, पहले और डी ऑप्शन में। इस क्वेश्चन का सी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने कोशिश की है कि सारे कंटेंट को यहाँ पे मैं डिस्कस कर पाऊँ। अब मैंने आप लोगों के साथ केमिस्ट्री का जो पार्ट वन लिया था, यहाँ पे केमिस्ट्री का सेशन लिया था मैराथन का, जिसमें मैंने आप लोगों के साथ केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट चैप्टर यहाँ पे डिस्कस किए थे और मैं उम्मीद करूँगी कि वो सेशन आप लोगों ने देखा होगा। उस सेशन से रिलेटेड यहाँ पे मैंने आप लोगों के साथ अभी एक क्वेश्चन यहाँ पे शेयर किया है जो कि सिंथेटिक फाइबर एंड प्लास्टिक्स का है और ये क्वेश्चन जो है वो सभी कैंडिडेट यहाँ पे कर पाएंगे जिन्होंने वो सेशन देखा है। साथ ही साथ अगर आपके एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग है तो भी आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। अगर इस क्वेश्चन को या फिर केमिस्ट्री के किसी भी कॉन्सेप्ट को या फिर आपकी अभी प्रिपरेशन जो है अभी उतनी पीक पे नहीं हुई तो उस पार्ट को आप जरूर देखिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा दूंगी ताकि आपको वीडियो ईजिली अवेलेबल हो। अदरवाइज CTET Science Paper 2 अगर आप सर्च करेंगे तो भी आपको केमिस्ट्री का मैराथन सेशन वहाँ पे मिल जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर आप होमवर्क क्वेश्चन में दीजिएगा। इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट आता है तो पार्ट वन आप जरूर देखिएगा। कंप्लीट रिवीजन के लिए तीन पार्ट्स आपके आने हैं जो कि आपको आपके एग्जाम तक हेल्प करेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.